Hey everyone, this is Shweta, welcome to UPSC वाला। तो वापस आ गए आपके लिए एक नया सेशन लेके, और जैसा कि प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था हमारा Ancient History का इंट्रोडक्शन, जहां पर हमने कुछ इंपॉर्टेंट हमारे टर्म्स भी जाने थे। बीसी क्या होता है, एडी क्या होता है, सेंचुरीज क्या होती हैं, Ancient History की क्रोनोलॉजी को हमने वन बाय वन डिस्कस किया था। तो अगर किसी बच्चे ने हमारा इंट्रोडक्शन सेशन नहीं देखा तो प्लीज़ उसे जरूर देखिए, क्योंकि वो आपका एक बेसिक एक फाउंडेशन है, उसमें जितनी समझ होगी उतना अच्छे से आप आगे के चैप्टर्स को कवर कर पाएंगे। ओके, तो बेसिकली आज के सेशन में हम एक छोटा सा फर्स्ट चैप्टर कवर करने वाले हैं हमारे Ancient History का, जिस चैप्टर का नाम है इंपॉर्टेंस ऑफ Ancient History, या फिर इसे कहा जाता है प्राचीन भारतीय इतिहास का महत्व। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि भाई क्यों हम Ancient History पढ़ रहे हैं। इवन मैंने बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को बात करते हुए सुना है कि भाई हिस्ट्री पढ़ाया ही क्यों जाता है, इस सब्जेक्ट का यूज क्या है, इसे तो हटा देना चाहिए सिलेबस से। तो आज मैं आपको यही समझाने वाली हूँ इस चैप्टर के थ्रू कि एक्चुअली Ancient History का इंपॉर्टेंस क्या है आज के सेंस में, जो प्रेजेंट डे हमारे देश में जो भी लोग बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं उसमें किस तरह से हमारा Ancient History उसको सॉल्व करने में योगदान दे सकता है। तो जब आप Ancient History का इंपॉर्टेंस जानेंगे तभी आपको आगे के जो हमारे चैप्टर्स है अप्रॉक्स 29, उन चैप्टर्स को पढ़ने में आपको मजा आएगा या इंटरेस्ट डेवलप होगा। ठीक है, तो बेसिकली हम पहले जानते हैं हमें पढ़ना क्यों है। तो फर्स्ट चैप्टर आपका यही है, प्राचीन भारतीय इतिहास का महत्व। ओके, तो वन बाय वन हम इस इंपॉर्टेंस के बारे में डिस्कस करेंगे और ऑलमोस्ट uh, जो है ये हम बुक ही कवर कर रहे हैं, तो सारी चीज़ आपको बुक की ही यहाँ पर मिलने वाली है, लेकिन थोड़ा सा इजी वे में मैं यहाँ पे आपको कवर कराऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे सेशन को। uh, सबसे पहले Ancient History पढ़ने का बेनिफिट क्या होता है, मतलब इसको पढ़ के आपको कौन सी ऐसी जानकारी मिलने वाली है जिसके लिए आपको इसे पढ़ना जरूरी हो जाता है। ओके, Uh, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, जैसे आज आप देखते हैं प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन से हमें बहुत सारी जानकारी मिलती है प्रेजेंट डे के कंटेक्स्ट में। कैसे? आपने कभी सोचा है कि ये एग्रीकल्चर पहली बार कब हुआ होगा? मतलब आज आप देख रहे हैं कि भाई हमारा देश जो है वो कृषि होती है, हमारे देश में खेती होती है, मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो एग्रीकल्चर बैकग्राउंड से ही बिलोंग करते हुए आते हैं। और आज तो नहीं, लेकिन 1950 के आसपास ऐसा था कि हमारे इंडिया का जो 60% से ज़्यादा पॉपुलेशन था वो गांव में रहता था, और ऐसा बोला भी जाता था कि भारत गांव में बसता है। ओके, तो आ, आपने कभी ये सोचा कि कृषि जो आज हम कर रहे हैं ये कब से शुरुआत होगा? तो ये जब आप Ancient History पढ़ते हैं तो आपको वो टाइम पता लगता है, वो चीजें पता लगती है कि कैसे पहली बार एग्रीकल्चर हुआ था, पहली बार हमने अनाज बोना सीखा था, और फिर वन बाय वन कैसे हमने एग्रीकल्चर की नई नई टेक्निक जो है वो डेवलप की, और आज वो चीज़ें हम देख भी सकते हैं। तो ये चीज़ हमें पता लगती है कि भाई कृषि की पहली बार शुरुआत कैसे हुई। ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं जो हमें पता लगती है। दूसरा, प्राकृतिक संपदाओं की खोज, आज आप देखते हैं बहुत सारे हम नेचुरल रिसोर्सेज का यूज करते हैं, अलग-अलग टाइप के मेटल्स हो गए, अलग-अलग तरह के हमें नेचुरल रिसोर्सेज जो दिखाई देते हैं। तो एक्चुअली ये नेचुरल रिसोर्सेज आज तो आप यूज कर रहे हैं, लेकिन पहली बार इसकी डिस्कवरी कब की गई थी और कैसे हमें ये नेचुरल रिसोर्स मिला था, और ना केवल मिला बल्कि हमने उस नेचुरल रिसोर्स को अपने प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट कर दिया। मतलब आपको धातु मिली तो आपका दिमाग कैसे चला कि मैं इससे औजार बनाऊं, कोई टूल बनाऊं, या फिर आ, कोई मैं इससे इक्विपमेंट बनाऊं, तो ये कैसे हुआ, ये सारी चीजें कैसे डेवलप हुई थी, ये हमें पता लगता है जब हम Ancient History को वन बाय वन स्टडी करते हैं। नेक्स्ट, कटाई, बुनाई, धातु कर्म, ये सारी चीजें कैसे शुरुआत हुई। आज आप कपड़े पहन रहे हैं भाई, तो कैसे कताई चालू हुई थी, कैसे धागे बनने चालू हुए और किस तरह से इनसे फैब्रिक बनाया गया, कपड़ा बनाया गया, और फिर आज आप उन कपड़ों का यूज़ करते हैं। बुनाई कैसे चालू हुई, या फिर जो आप देखते हैं कि खेती होती है, खेती में बुआई होती है, कटाई होती है, ये सारा प्रोसेस कैसे चालू हुआ। तो ये वन बाय वन आपको कब पता लगता है, जब आप Ancient History स्टडी करते हैं कि कब हमने कॉटन बोया, फिर उससे हम धागा बना रहे हैं, धागा से हम कपड़ा बना रहे हैं, और कपड़े से फिर एक इस तरह का कुछ हम स्ट्रक्चर क्रिएट कर रहे हैं। तो ये वन बाय वन हमें यहाँ से पता लगेगा। आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा भैया इसका यूज क्या, बहुत यूज है, जब आप इसे पढ़ेंगे तो आपको वन चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जंगलों की सफाई कैसे हुई। तो इंट्रोडक्शन सेशन में भी मैंने आपको बताया था कि uh, किस तरह से हमारी मूवमेंट हुई थी। बेसिकली इनिशियल स्टेज में हमें दिखाई देता है कि जो इंडिया का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट था, यहाँ पर हमें ज़्यादा एक तरह से बोल सकते हैं पॉपुलेशन दिखाई देती है, ज़्यादा जनसंख्या दिखाई देती है। लेकिन आगे चल के वन बाय वन हम मूव करते हैं इंडिया के इस वाले पार्ट में, नदर्न इंडिया, ये जो आप बोल सकते हैं जो भारत का उत्तरी मैदान है, यहाँ पर हम मूव करते हैं और ये घने जंगलों वाला क्षेत्र है। तो किस तरह से हमने उन जंगलों की सफाई की और वहां पर एग्रीकल्चर किया। इवन अगर मैं आज के कंटेक्स्ट में बात करूं तो आप देखते हो हाईली पॉपुलेटेड जो स्टेट्स है वो आपको इसी जगह दिखाई देता है जहां पर कभी घने जंगल हुआ करते थे, यूपी, बिहार, आप समझ पा रहे हैं। तो बेसिकली ये कैसे कैसे हमने स्टार्ट किया और क्यों यहाँ पर ही आज इतनी ज्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है। आपने कभी सोचा है कि भाई पॉपुलेशन डेंसिटी, मैं बोलूंगी कि यूपी, बिहार, यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी इतनी हाई क्यों है? तो ये आपको तब समझ में आएगा जब आप ये जानेंगे कि किस तरह हमने यहाँ पर जंगलों की सफाई की और फिर यहाँ पे किस तरह से हम एग्रीकल्चर करने लग गए, क्या नेचुरल रिसोर्सेज थे जिसने यहाँ पर पुश किया लोगों को रहने के लिए। तो ये सारी चीजें आपको पता लगेंगी। दूसरा, कैसे ग्राम बने, मतलब इनिशियली तो गांव नहीं थे ना, मैंने आपको बताया था हम आदि मानव थे, ठीक है, तो चार पांव पे चलते थे और चार पांव से कैसे हमने दो पांव में चलना चालू किया, इस तरह का जो हमारा स्ट्रक्चर है ये डेवलप हुआ। ओके, तो धीरे धीरे कर कर सोसाइटी वाला कंसेप्ट आया, लोग एक जगह रहने लग गए जब एग्रीकल्चर स्टार्ट होता है, और जब लोग एक जगह रहेंगे सोसाइटी बनेगी, धीरे धीरे ग्राम जो है, गांव जो है उसका निर्माण हुआ। फिर हम देखते हैं कि ये जो गांव है वो किस में कन्वर्ट हुए, वो धीरे धीरे सिटीज में कन्वर्ट होते हैं। यहाँ पे यानी कि वहां पे कुछ ऐसी एक्टिविटीज हुई, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ा, प्रोडक्शन बढ़ने की वजह से जो दूसरे लोग थे वो अदर एक्टिविटीज में लग गए, कोई औजार बना रहा है, कोई कपड़े बना रहा है, कोई व्यापार कर रहा है, अदर एक्टिविटीज में, और फिर वही गांव जो है वो सिटी में कन्वर्ट हुआ। तो कैसे वो पूरा प्रोसेस हमारा चल रहा था और आगे चल के वो जो नगर थे धीरे धीरे राज्य में कन्वर्ट हुए, फिर वो साम्राज्य में कन्वर्ट हुए, और किस तरह से एम्पायर का पूरा स्ट्रक्चर इंडिया में हमें दिखाई देता है, ये सारी चीजें हमें पता लगेंगी वन बाय वन जब आप इन ancient history को अच्छे से स्टडी करेंगे नेक्स्ट चैप्टर से। ओके, अगला, विभिन्न प्रकार की लिपियां, भाषाएं, इनका विकास कैसे हुआ। देखो आज अगर हम भारत को देखें तो भारत जैसी डाइवर्सिटी आपको कहीं देखने को ही मिलेगी नहीं मिलेगी। जितनी विविधता हमें हमारे देश में दिखाई देती है कल्चर को लेकर, कल्चर मतलब क्या बोल सकते हैं आप, कल्चर मीन्स कि आपका रहन सहन, खान पान, भाषा, लिपि, आपके तीज त्योहार, ये सभी क्या होता है, हमारा कल्चर होता है। और सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी आपको इंडियन कल्चर में दिखाई देती है। हर कुछ किलोमीटर पे चलो, नई भाषा, नई बोली, नई लिपि, नए तीज त्योहार, नया रंग रूप, सब कुछ बदल जाता है। इतनी डाइवर्सिटी आपको कहीं देखने को नहीं मिलती है। तो एक्चुअली जो हमारा देश है इसमें ये नई नई भाषाओं का उद्भव कैसे हुआ, नई नई लिपियां कैसे आई, ओरिजिनल कौन सी लिपि थी, और उससे हमने देखा भले आज भारत में इतनी सारी बोली है, भाषाएं हैं, लिपि हैं, लेकिन एक्चुअल इनका ओरिजिन तो एक ही जगह से हुआ है ना, मूल जो कुछ भाषाएं थी वहीं से इनका उद्भव हुआ है। तो किस तरह से ये नई नई भाषाएं, लिपियां निकली, और ये सब जब आप जानेंगे तो आपको आज की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पता लगेगा। अब आप बोलोगे कैसे, तो आज आप देखते हैं कि देश में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो है वो क्या बन चुका है कि आ, जातिवाद, सांप्रदायिकता, लोग भाषा को लेके लड़ जाते हैं। अच्छा तुमने मेरी भाषा को ऐसा बोला, तुमने हमारी बोली को ऐसा बोला। तो एक्चुअली जब ये चीज़ें हम पढ़ते हैं ना तो हम एक मैच्योर स्टेज में पहुंच जाते हैं जहां पर हमें समझ आता है कि अरे भाई सब एक ही है, ओरिजिन यहाँ से हुआ है, यहीं से ये संस्कृति डेवलप हुई और अलग अलग ब्रांचेस निकली हैं। तो जब आप ये चीज़ें पढ़ते हैं, जिसको इन चीज़ों की समझदारी होगी वो थोड़ा सा मैच्योर बिहेव करेंगे और इन चीज़ों पर डिबेट तो करेंगे, लेकिन वो डिबेट पॉजिटिव कंटेक्स्ट में होगी, ना कि ईगो के साथ कि भाई तुमने मेरी भाषा को या लिपि को ऐसा कुछ क्यों बोला। तो एक्चुअली ये जो ancient history है, इस आ, इसको जब आप पढ़ते हैं, प्राचीन भारत का इतिहास जब आप पढ़ेंगे तो हमारे यहाँ पर ये कुछ पॉइंट्स जो है वो क्लियर होते हैं। तो अब आपको ध्यान रखना है कभी भी भाई ancient history का यूज क्या है, तो आपको बिल्कुल उंगलियों पे याद होना चाहिए कि ancient history से हमें सारी चीजें पता लगती है कि कैसे हमारे देश में कृषि स्टार्ट हुई थी, कैसे हमारे देश में पशुपालन की व्यवस्था स्टार्ट हुई और धीरे धीरे इनका डेवलप हमें स्टेज दिखाई दिया। फिर आप बोलेंगे कि कैसे नई नई भाषाएं बन रही हैं, नई नई लिपियां हमें आते हुए दिखाई दे रही हैं, अलग अलग हमें संस्कृतियों का उद्भव होते हुए दिखाई दे रहा है और इनमें आपस में मेल भी हमें दिखाई देता है, तो वो कैसे विकसित हो रहा है, ठीक है। इतना ही नहीं, किस तरह से हमें गांव बनते हुए दिख रहे हैं, गांव से फिर नगर बन रहे हैं, नगर से फिर राज्य बन रहे हैं, राज्य से साम्राज्य बन रहे हैं। तो एक्चुअली इन सभी क्वेश्चन का आंसर हमें कहाँ से मिलता है? Ancient history से मिलता है। और आज की जो प्रॉब्लम हमें दिखाई देती है देश में, उसका सॉल्यूशन तभी होगा जब हमें ये बेसिक्स क्लियर होंगे, ताकि हम अननेसेसरी चीजों पर डिबेट ना करें, लड़ाई झगड़ा ना करें। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो हिस्ट्री पढ़ने के बहुत सारे फायदे हैं। कई बार हमें चीजें पता नहीं होती तो हम लड़ जाते हैं, अच्छा ऐसा है, हमारा है, ये भावना खत्म हो जाएगी जब आपको इतिहास की सही से जानकारी होगी और पता लग जाएगा कि ये धीरे धीरे विकसित हुई है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, यहाँ तक सबको क्लियर है? एक बार कमेंट सेक्शन में फटाफट बताइए कि आया कि गया, एक बार कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए अब वन बाय वन हम सारे पॉइंटर्स को स्टडी करेंगे। जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे आपको इसी तरह से पैराग्राफ मिल जाएंगे। थोड़ा सा इजी लैंग्वेज में मैंने डिलीवर करने की कोशिश की है। तो पहला जो हमें पैराग्राफ पता लगता है उससे कि Ancient History पढ़ने से आपको क्या बेनिफिट होता है। तो पहला कि भारत में अनेक मानव प्रजातियों का संगम स्थल। आज आप बोलते हो भारत देश, ओके, भारत में आज जो संस्कृति है ना उन्होंने अपना रूप धारण कर लिया है, ठीक है। चाहे आप नॉर्थ में जाओ, चाहे आप साउथ में जाओ, चाहे नॉर्थ ईस्ट में जाओ, वेस्टर्न रीजन में जाओ, कहीं पर भी जाओ, आज आपको एक पूरा ना कल्चर का डेवलप स्टेज दिखाई देता है, बिल्कुल विकसित रूप दिखाई देता है। लेकिन ओरिजिनल इंडिया ऐसा नहीं था। आज का जो भारत बना है उस भारत के बनने के पीछे बहुत बड़ा योगदान है किसका? बहुत सारी मानव प्रजातियां भारत में आती नहीं है। हमारे देश की मूल की मैं बात नहीं कर रही हूँ, विदेशों से बात कर रही हूँ। और Ancient History की मैं बात कर रही हूँ तो मैं ज्यादा आगे नहीं बढ़ूंगी। Ancient History की जब भी हम बात करेंगे तो हम कहाँ से कहाँ तक बात करेंगे, जहां से भी इतिहास चालू है, लगभग मानकर चलो दो लाख ईसा पूर्व से लेकर आप मानकर चलिए सेवंथ सेंचुरी एडी या सातवीं शताब्दी ईस्वी तक का जो टाइम पीरियड है ना, जीरो के दो लाख साल पहले और सेवंथ सेंचुरी एडी सातवीं शताब्दी ईस्वी तक का जो टाइम पीरियड है, इसे हम एंशिएंट मानकर चल रहे हैं। तो यहाँ पर Ancient History का ये वाला जो पहला पॉइंट है ये ये बोल रहा है कि एक्चुअली जब आप प्राचीन इतिहास पढ़ते हैं तो आपको पता लगता है कि भारत में लगातार इन्वेजन हुआ है। कहां से? तो इंडिया का ये जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट था, उत्तर पश्चिमी भाग था, यहां से लगातार आक्रमणकारी आए वन बाय वन। और जब भी कोई इन्वेडर आता है तो भाई एक बहुत सिंपल सी बात है, आप इंडिया के एक पर्टिकुलर स्टेट में रहते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई इसको विवाद का टॉपिक मत बनाना, फॉर एग्जाम्पल आप यूपी में रहते हैं, ठीक है। अब आप दक्षिण भारत के किसी क्षेत्र में जाइए, एग्जाम्पल के लिए हम कर्नाटक चले गए, ओके। तो जब आप कर्नाटक गए, वहां पे आपका कोई रूममेट है जो वहीं से बिलोंग करता है, लोकल से, और आप यहाँ से गए, आप दोनों रूम रूममेट के रूप में एक ही साथ रह रहे हैं, तो अब क्या होगा, अगर आप साल दो साल रह गए तो आप में संस्कृति का आदान प्रदान हो जाएगा। आप समझ गए, मतलब कि बहुत सारा खान पान की चीजें आपकी वो सीखेगा, आप उनकी सीखेंगे, बहुत चीजें होंगी जो आपस में एक दूसरे के साथ में आप लोग सीखेंगे। ऐसा ही हुआ जो आज आप भारत की संस्कृति देते हैं, देखते हैं, एकदम से ये नहीं बन चुकी थी। इसमें बहुत सारे लोगों का योगदान है, बहुत सारे विदेशी वन बाय वन आए थे एंशिएंट टाइम पीरियड में। मैं यहाँ पर थोड़ा सा उनका जिक्र भी कर दूं। जैसे सबसे पहले तो आर्यंस, जो आर्यंस है, हमें बोगस को इंस्क्रिप्शन, डरना नहीं है, आगे पढ़ेंगे। बोगस कोई इंस्क्रिप्शन जो है एक आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है जिससे पता लगता है कि जो आर्यंस है ना वो सेंट्रल एशिया से मूव करते हुए इंडिया में आते हैं, यानी कि वो जो मध्य एशिया वाला भाग है ना वहां से मूव करके ये आए थे। ये भी एक इन्वेडर थे और आके फिर इंडिया के इस नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में आकर ये बस गए थे। तो जब ये आर्यंस वहां से आए तो ये अपना कल्चर लेकर आए, और ये जो अपना कल्चर लेकर आए, जो भारत के ऑलरेडी यहाँ पर नेटिव लोग थे, जो मूल लोग थे, उनको उन्होंने अपना कल्चर दिया। अपने जैसे आर्यंस जो थे वो यज्ञ किया करते थे, तो यहाँ से इंडिया में यज्ञ की पद्धति चालू हुई। आर्यंस जो है ये लड़ाई लड़ा करते थे, वॉर लड़ते थे, रथ का प्रयोग करते थे, तो यहाँ से रथ इंट्रोड्यूस हो रहा है। जो तिल्ली वाले पहिए होते हैं ये उनका प्रयोग करते थे, वो इंट्रोड्यूस्ड हो रहा है। ये घोड़े का प्रयोग बहुत ज्यादा करते थे, वो आप समझ पा रहे हैं। तो धीरे धीरे इंडियन कल्चर में ये सारी चीजें हमें आते हुए दिखाई दी। आगे हम बढ़ते हैं, फिर हमें पता लगता है कि आर्यंस के बाद ईरानियों का इन्वेजन हुआ है ना। जब हमें पता लगता है कि वन बाय वन इंडिया में जनपद बनने चालू होते हैं, सोलह जनपद, उस सोलह महाजनपद, उन्हीं सोलह महाजनपदों के समय हमें पता लगता है कि जो ईरानी है ना, ईरानियंस जो है वो इन्वेड करते हैं, और ईरानियंस जो है वो इन्वेड करके इंडिया में आते हैं, समझ में आया। और ये भी इंडियन के कौन से, वही नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट पे आते हैं। और जब ये भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में कुछ समय रहते हैं तो ये अपने ईरानी संस्कृति का आदान प्रदान करते हैं। वहां पर इनके जो ईरानी कल्चर है वो धीरे धीरे आई, उससे काफी कुछ इंडियंस ने अडॉप्ट कर लिया, जो हमें भारत के अलग अलग जगह पर दिखाई दे रही है, हमारी भाषा में, हमारी लिपि में, हमारे जो स्थापत्य हैं, आर्किटेक्चर्स है, उन सब पर उनका इम्पैक्ट दिखाई दे रहा है। प्लस हमार हमने भी उनकी संस्कृति को काफी हद तक प्रभावित किया, आप समझ पा रहे हैं। फिर हम देखते हैं आगे अलेक्जेंडर का इन्वेजन हुआ। आपको पता है अलेक्जेंडर जब आ, आ, आपका नंद डायनेस्टी का धनानंद रूल कर रहा था, उसके पैरेलली उसने नॉर्थ वेस्ट में अटैक किया और अलेक्जेंडर ने उत्तर पश्चिम भारत के काफी सारे क्षेत्रों को जीत लिया था। और यहाँ पर उस समय आकर जो यूनानी बसे थे ना, उन्होंने बहुत ज्यादा इंपैक्ट डाला था इस वाले रीजन में अपने कल्चर का। ओके, फिर हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, फिर हम देखते हैं पोस्ट मौर्यन पीरियड में, मौर्योत्तर काल में वन बाय वन इन्वेजन हो रहा है। कौन? इंडो ग्रीक्स, जो ग्रीक्स आए, एक बार अलेक्जेंडर आता है, उसके बाद फिर दोबारा ग्रीक्स जो है वो अटैक करते हैं। कब? अप्रॉक्स 185 बीसी के आसपास, एक सौ पचासी ईसा पूर्व के आसपास। तो अब दोबारा अटैक होगा, वापस से ग्रीक्स यहाँ पर आए, इन्होंने अपना कल्चर का आदान प्रदान किया। इवन इतना ज्यादा आदान प्रदान हुआ कि इनको इंडो ग्रीक्स कहा जाने लगा, हिंद यवन या हिंद यूनानी कहा जाने लगा। फिर इंडो ग्रीक के बाद हम देखते हैं शक आते हैं, शकाज आके इस क्षेत्र में रहते हैं। इवन शकाज रिप्लेस हो जाते हैं, लेकिन ये जो भारत का ये वाला क्षेत्र है ना, गुजरात वाला, जिसको वेस्टर्न क्षत्रप कहा जाता होता था, वहां पे शक बहुत लंबे समय तक बने रहे, गुप्तास के टाइम पीरियड तक बने रहे। अब जब बने रहेंगे तो भाई काफी कुछ इंडियन कल्चर को देकर जाएंगे, उस पर काफी कुछ इंपैक्ट छोड़ेंगे, ठीक है। जैसे वो कॉइन्स इशू करते थे, वो सब चीजें हमें दिखाई देती कि आगे इंडियन कल्चर में जाती हैं। फिर हम देखते हैं पार्थियंस आते हैं, कुषाण आते हैं। कुषान्स ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। इवन अगर मैं बात करूं बुद्धिज्म के एक्सपांशन की, तो एक तो अशोका के टाइम पीरियड में बुद्धिज्म काफी फैलता है, लेकिन अशोका के टाइम पीरियड का जो बौद्ध धर्म फैला था ना, वो हमें इस वाले रीजन में दिखाई देता है। वो अशोका के टाइम पीरियड में श्रीलंका और आसपास के क्षेत्र में बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार हुआ, लेकिन जो कुषान्स आए ना, उन्होंने ये पूरे सिल्क रूट पर कंट्रोल किया होता है और सिल्क रूट का यूज करते हुए चाइना हो गया, नॉर्थ साउथ कोरिया हो गया, इन सब रीजन में यहाँ से बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीजें ना, जो कल्चर ना केवल आ रही है बल्कि जा भी रही है, मतलब कल्चर का आदान प्रदान जो है, संस्कृति का हमें व्यवहार दिखाई दे रहा है, ठीक है। फिर हम देखते हैं आगे और हमें इन्वेजन दिखाई देते हैं, यहीं पर हमारा इन्वेजन रुकता नहीं है, तो हमें पता लगता है आगे कि हुणों ने भी अटैक किया था, ठीक है। हुन्स का इन्वेजन हमें कब दिखाई देता है, जब गुप्ताज रूल करते हैं, उनके पैरेलली हुणों ने अटैक किया था, बहुत ज्यादा उससे ट्रेड इफेक्ट भी हुआ था और आगे चल के एक फैक्टर हुणों का अटैक भी बनता है गुप्ताज के डिक्लाइन में। नेक्स्ट फिर हम देखते हैं किसका अटैक होता है, तो हम देखते हैं अरब और तुर्क इन्वेजन। अब ये जो इन्वेजन होते हैं ना, बेसिकली इसे हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम हाईलाइट करते हैं इस्लामिक इन्वेजन के नाम से, या फिर आप बोलते हैं मुस्लिम आक्रमणकारी, ठीक है। और माना जाता है कि ये जो मुस्लिम आक्रमणकारी आए, इसके बाद से ही हमारा क्या चालू हो जाता है, मध्यकालीन भारत का इतिहास चालू हो जाता है। तो मैं यहाँ पर यहाँ तक छोड़ना चाहती हूँ कि यहाँ से मध्यकालीन भारत का इतिहास चालू हुआ, ओके, क्योंकि हम Ancient History कवर कर रहे हैं, तो एक्चुअली जब आप Ancient History को पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि इंडिया का जो कल्चर है ना, इसमें विदेशियों का भी बहुत योगदान है। वन बाय वन ये सारे अटैक्स हुए, जैसा कि मैंने अभी के अभी आपको कहा, तो आपको ये याद रखना है कि इस हिस्ट्री को पढ़ने से, Ancient History को पढ़ने से हमें बेसिकली क्या क्या पता लगता है। तो हमें पता लगा कि भाई यहाँ से बहुत सारे इन्वेजन हुए। सबसे पहले आप देख रहे हैं ईरानियों का अटैक हुआ, फिर हम देख रहे हैं यूनानियों का अटैक हुआ, फिर हम देख रहे हैं इंडो ग्रीक्स हैं, शक है, पार्थियंस है, कुषान्स है, हुन्स है। इतने अटैक एंशिएंट टाइम पीरियड में हुए। ये रुकता नहीं है। 712 एडी में, 712 ईस्वी में पहला मुस्लिम इन्वेजन हुआ अरब्स के द्वारा, ओके। और उसके बाद से हमने माना कि मिडेवल चालू है, लेकिन उसका रीजन मुस्लिम इन्वेजन नहीं था, इस्लामिक इन्वेजन नहीं था। एक्चुअली मैंने आपको पहले भी बताया है कि मिडेवल की शुरुआत हम किसे बोल रहे हैं, जब इंडिया में कोई बड़ा एम्पायर नहीं था, बल्कि छोटे छोटे हमें एम्पायर्स दिखाई देते हैं, छोटे छोटे हमें रीजनल रूलर्स दिखाई देते हैं। नॉर्थ में राजपूत स्टेट्स दिखाई देते हैं, दक्षिण भारत में हमें अलग से छोटे छोटे राज्य दिखाई देते हैं, पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट, ये सब चीजें चलती हैं। क्योंकि कोई बड़ा एम्पायर नहीं बचा था उस समय, एक यूनिफाइड स्ट्रक्चर नहीं दिख रहा था, इस वजह से वहां से हमने मध्यकाल की शुरुआत मान ली, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि Ancient history पढ़ने से आपको पता लगा कि इतने सारे लोगों ने इन्वेट किया और इनका हमें हमारे इंडियन कल्चर पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है। तो आज जो आप इंडियन कल्चर का एक विकसित रूप देखते हैं ना, वो इस तरह से बना है, धीरे धीरे बना है, ठीक है। अब आप कभी उसको अहम पे मत लेना कि ये सब तो हमारे पास ऑलरेडी था, नहीं, बहुत सारी चीज़ें जो है वो धीरे धीरे कनेक्शन से डेवलप हुई हैं इंडिया में, ठीक है। तो ये देख सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि कैसे हमारे कल्चर पे इम्पैक्ट। देखो वैदिक आर्यंस आए, यज्ञ कर रहे थे, वो इंडिया में इंट्रोड्यूस्ड हुआ। आज आप करते हैं मैक्सिमम जो हिंदू फैमिली से बिलोंग करते होंगे उनको पता होगा ये सिस्टम, ठीक है। इसके अलावा जो हमारे आ, आ, आइडल्स वगैरह हुआ करते थे, मूर्तियां होती थी, इन मूर्तियों जो नई नई तरीके की मूर्तियां बनती थी ना, उनके उन पे बहुत इम्पैक्ट पड़ता था इनका, ठीक है। ये देखो अलग अलग कला की शैली, इंडो ग्रीक शैली बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी, ठीक है, जिसको आप गांधार, सॉरी इंडो ग्रीक का इम्पैक्ट जो पड़ा था गांधार कला शैली, तो जो गांधार शैली थी उसमें हमें बहुत सारे बुद्धिज्म के प्रतिमाएं दिखाई देती, बहुत सारी मूर्तियां दिखाई देती हैं। इसके अलावा आप देखते हैं आर्किटेक्चर्स जो बड़े बड़े हमें दिखाई देते हैं ना, मंदिर हो गए या बड़े आर्किटेक्चर्स हो गए, उन पर भी इनका काफ़ी कुछ इम्पैक्ट दिखाई देता है, ठीक है। चाहे हम बात करें बुद्धिज्म के जो आ, आ, आपके चैत्य थे, गुफाएं जो चैत्य विहार थे, इन पर भी इम्पैक्ट पड़ा। जैसे कुषान्स के टाइम पीरियड में बहुत सारे चैत्य विहार बनाए गए, तो कहीं ना कहीं उनका जो अपना आर्किटेक्चर था वो इन पर भी इम्पैक्ट डाल रहा था थोड़े थोड़े लेवल पर। कॉइन्स इशू हो रहे हैं इंडिया में, गोल्ड कॉइन, तो गोल्ड कॉइन पहली बार कौन इंट्रोड्यूस कर कर जाते हैं, यही विदेशी, इन्होंने अटैक किया और गोल्ड कॉइन इंट्रोड्यूस किया। तो बेसिकली ये सारी चीजें हैं वन बाय वन इंडिया में इंट्रोड्यूस्ड हो रही हैं और वो हमारे कल्चर में आज जाकर बिल्कुल जम चुकी हैं, ठीक है। समझ में आया? तो ये पता लगता है आपको हिस्ट्री पढ़ने से, क्लैरिटी आती है, बेसिकली सारी चीजें आपके समझ में आ जाती है और बातें हवा में नहीं होती है। और जब आप एज अ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर काम करेंगे, एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में काम करेंगे, तो वहां पर बहुत चीजें हमारे काम आती हैं, रिलेशंस मेंटेन करने में बहुत जगह पर ये यूजफुल होती है, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ जाते हैं। भारतीय संस्कृति की विलक्षणता, इंडिया कल्चर, इंडियन कल्चर में जो हमें इतनी ज्यादा एक वो दिखाई देता है कंपोजिट टाइप का, तो यहाँ पर यही बता रहा है कि बेसिकली अगर आज आप इंडियन कल्चर को देखें तो हमें थोड़ा सा दिखाई देता है नॉर्थ और साउथ का, है ना। बेसिकली नॉर्थ और साउथ के बीच में कई बार ये डिबेट भी होती है। जो नदर्न इंडिया वाले हैं, इनिशियली माना जाता है आर्यंस, और सदर्न इंडिया वाले अपने आप को प्राक आर्यंस। प्राक आर्यन बेसिकली क्या कि जो आर्यंस के पहले आ चुके थे, तो जो दक्षिण भारतीय के जो दक्षिण भारतीय क्षेत्र के जो लोग थे उनका कहना था कि भाई हम प्राक आर्यन मतलब आर्यंस के पहले ही हमारा यहाँ पर एक विकास हो चुका था, आर्यंस के पहले हम यहाँ पर पूरी तरह से विकसित हो चुके थे, हमारी अपनी भाषा थी, हमारी अपनी लिपि, इस तरह की बात। और फिर आर्यंस आए, इनका हमें दिखाई देता है। तो बेसिकली यहाँ पर यही बोल रहा है कि भारत में उत्तर और दक्षिण के तथा पूर्व और पश्चिम के सांस्कृतिक उपादान हमें दिखाई देते हैं, भले नॉर्थ में हमें आर्यंस का डोमिनेंस दिखाई देता है, दक्षिण में प्राक आर्यंस का दिखाई देता है, ईस्ट में अलग दिखाई देता है, वेस्ट में अलग दिखाई देता है, लेकिन इसके बावजूद ये सब आपस में संस्कृतियों का आदान प्रदान करते रहे हैं। कैसे करते रहे हैं थोड़ा सा हम जानते हैं। जैसे कि आ, थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि जो प्राक आर्य वाले हैं, जो दक्षिण भारतीय क्षेत्र वाले हैं, हमें पता लगता है कि प्राक आर्य सांस्कृतिक उपादान दक्षिण की द्रविड़ और तमिल संस्कृति से आए हैं। यानी दक्षिण भारत में आपको द्रविड़ द्रविड़ियन दिखाई देते हैं, तमिल संस्कृति हमें दिखाई देती है। और अगर मैं नॉर्थ की बात करूं तो यहाँ पर आपको वैदिक और संस्कृति मूलक संस्कृति दिखाई देती है। बेसिकली दक्षिण भारत के लोग द्रविड़ियन, नॉर्थ इंडिया के वैदिक, दक्षिण भारत में तमिल, नॉर्थ इंडिया में संस्कृत, ये हमें दिखता है। लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं कि इन दोनों ने आपस में कुछ लिया दिया नहीं। यहाँ पर यही बोल रहा है कि इन सबके बीच में हमें आदान प्रदान होते हुए बड़े लेवल पर दिखाई देता है, ना केवल आर्किटेक्चर के मामले में, लैंग्वेज, स्क्रिप्ट, हर मामले में इनके बीच में आदान प्रदान हो रहा है। इवन जो इनका आ, एक तरह से ईश्वर की आराधना का तरीका था उसमें भी काफी कुछ हमें आदान प्रदान होते हुए दिखाई देता है। कैसे? तो हमें पता लगता है कि द्रविड़, मुंडा और अनेक संस्कृतेतर भाषाओं के बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जो कहाँ से लिए गए हैं, जिनका हमें वैदिक ग्रंथ में उल्लेख दिखाई देता है। यानी कि जब आप दक्षिण भारत में जाइए और वहां के कुछ ऐसे लैंग्वेज के जो वर्ड्स हैं उनको जब आप देखते हैं तो आपको पता लगता है कि अरे इसका उल्लेख तो हमें वैदिक ग्रंथ में मिलता है, इसी का थोड़ा सा रूप बदलकर ये भाषा में ये नया शब्द जोड़ दिया गया। आप समझ पा रहे हैं, क्लियर हुआ? इसी प्रकार अगर आप नॉर्थ में देखें तो नॉर्थ इंडिया में जो मूल रूप से भाषाएं थी वो कौन सी चलती थी? पाली, प्राकृत और संस्कृत। तो हमें पता लगता है कि नॉर्थ इंडिया में पाली और संस्कृत के बहुत सारे ऐसे शब्द मिलते हैं जो गंगा के मैदानों में विकसित विचारों और संस्थाओं के द्योतक हैं, वो संगम नाम से प्रसिद्ध। मतलब हमें पता लगता है कि कई सारे नॉर्थ के ऐसे लैंग्वेज के वर्ड्स हैं जो कहाँ से लिए गए, संगम वाले क्षेत्र से, दक्षिण चोल चेर पांडे वाले जो क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों के तमिल ग्रंथों से वो शब्द उठाए गए हैं। आप समझ पा रहे हैं? तो भले इनकी अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी थी, लेकिन इसके बावजूद ऐसा नहीं इनके बीच में आदान प्रदान नहीं होता रहा। भले वो मैं बोले, लेकिन एक्चुअली इनके शब्दों का हमें आदान प्रदान लगातार दिखाई दे रहा है। ओके, इतना ही नहीं, यहाँ पर एक टर्म और बोल रहा है कि अगर इंडिया का ये नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट देखे, पूर्वांचल के क्षेत्र देखे, तो हमें पता लगता है कि पूर्वांचल भारत जहां प्राक आर्य जातियां बसी हुई है। एक्चुअली ये जो पूर्वांचल भारत है, प्राक आर्यन का मतलब तुरंत समझ जाना, जब भी बोलेगा प्राक आर्यन इमीडिएट क्लिक होना चाहिए कौन किसकी बात कर रहा है, दक्षिण भारत के, ठीक है, द्रविड़ियंस की बात कर रहा है। तो यहां पर बोल रहा है कि अगर आप Ancient History के इस क्षेत्र की बात करें, नॉर्थ ईस्टर्न वाला जो रीजन है इंडिया का, उत्तर पूर्वी भारतीय क्षेत्र वाला जो हिस्सा है, यहाँ के जो लोग हैं ना, वैसे तो वो द्रविड़ियन है, प्राक आर्यन है, लेकिन उनके द्वारा जो भाषाएं बोली जा रही वो कौन सी, कोल और मुंडा। आप समझ पा रहे हैं, यानी कि है ये लोग ये वाले, लेकिन हमें पता लग रहा है कि इनकी लैंग्वेज में इनका इंपैक्ट दिखाई दे रहा है कोल और मुंडा वालों का, यानी कि वो कैसे संस्कृति का आदान प्रदान हो रहा है उसकी वजह से यहाँ का हमें वहां पर इंपैक्ट दिखाई दे रहा है। इतना ही नहीं, छोटा नागपुर पठार, ये है आपका इधर छोटा नागपुर प्लेट्यू। तो छोटा नागपुर पठार जो कि मुंडा परिसर वाला है, मतलब यहाँ पर ज्यादा हमें दिखाई देते कौन से, मुंडा लोग दिखाई देते हैं। लेकिन हमें पता लगता है कि आ, जो बेसिकली ये यहाँ पर ये बोलना चाह रहा है कि छोटा नागपुर का पठार जो कि मुंडा परिसर है, लेकिन उसके बावजूद वहां पे मुंडा कल्चर का इतना इम्पैक्ट नहीं है जितना द्रविडियन कल्चर का है। तो इन शॉर्ट हमें ये बात समझ में आती है कि नॉर्थ का अपना एक कलर कल्चर था जिसको वो बोल रहे हैं कि हम आर्यंस थे, साउथ का अपना एक कलर कल्चर था जिसको वो बोल रहे हैं कि हम प्राक आर्यंस थे, नॉर्थ ईस्ट में हमें अलग दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, जो प्राक आर्यन ही बेसिकली बिलोंग कर रहे हैं। और ये जो छोटा नागपुर वाला रीजन है यहाँ पे हमें मुंडा दिखाई देते हैं, लेकिन इसके बावजूद हमें दिख रहा है कि ये सब आपस में आदान प्रदान कर रहे हैं और उसके हमें प्रॉपर एविडेंसेस मिलते हैं। ओके, समझ में आ गया, क्लियर हो गया। चलो तो आगे बढ़ जाते हैं। अब आप बोलोगे इसका यूज क्या है? बेसिकली इसका यूज यही है कि कई बार होता है ना कि भाई लैंग्वेज को लोग लेकर आपस में भिड़ जाते हैं, तो एक्चुअली आपकी लैंग्वेज में इनका भी योगदान है और इनकी लैंग्वेज में आपका भी योगदान है, और एक्चुअली जो आप सारी लैंग्वेज है वो मूल भाषाओं से ही विकसित हुई है। तो ओरिजिनली हमें दिखाई देता है इंडस वैली सिविलाइजेशन में पहली बार स्क्रिप्ट दिखती है जिसको अभी तक पढ़ा नहीं गया, भावचित्रात्मक लिपि, पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट। उसके बाद से हम क्या देखते हैं, अशोका के टाइम पीरियड में ब्राह्मी स्क्रिप्ट देखते हैं, ब्राह्मी, खरोष्टी, अरामाइक। वहां पे हमें कुछ लैंग्वेजेस दिखाई देती है जिसे आप बोलते हैं आ, पाली है, प्राकृत है और संस्कृत हमें दिखाई देता है। फिर पता लगता है कि यही है जहां से हमें अलग अलग नई नई भाषाएं निकलती हुई दिखाई देती है, नई नई बोली निकाल दे, दिखाई निकलती दिखाई देती है। तो एक्चुअली आपका मूल एक ही है, है ना, पैतृक एक ही है। अब वहां से निकल भले आप गए हो तो उसको लेकर विवाद नहीं करना है, समझ में आ गया है। डिबेट भी हो तो वो हेल्दी डिबेट होना चाहिए, क्लियर है। चलो अभी आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, ओके, आगे यहाँ पे बोल रहा है भारत विभिन्न धर्मों का प्रांगण है, ठीक है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन स्पेशली कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट में हमारे धर्म की बात की गई है आर्टिकल 25 टू 28 डिटेल से, क्योंकि uh, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसको दिखाई दिया कि भाई इंडिया में इतना ज़्यादा रिलीजियस डाइवर्सिटी है, हमें अलग अलग धर्म दिखाई दे रहे हैं, तो हमें इन सबको प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ ऐसे भी धर्म होते हैं जो बोलते हैं कि नहीं भाई ये स्पेसिफिक इस धर्म से बिलोंग करता है, लेकिन एक्चुअली जब आप इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हो तो आपको पता लगता है नहीं नहीं ऐसा नहीं था, कभी भी कोई एक ऐसा टाइम पीरियड नहीं था जहां पे पूरे इंडिया में एक ही रिलीजन एग्जिस्ट करता हो, ऐसा कोई टाइम पीरियड था ही नहीं। एक्चुअली अगर मैं बात करूं, अगर कोई Ancient History का भी हवाला देता है तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर बता दूं कि जो हमारा Ancient History था, सॉरी जो हमारा प्राचीन भारत का इतिहास था, तो हमें पता लगता है कि एंशिएंट टाइम पीरियड में जहां पर हमारा वैदिक धर्म विकसित हो रहा था, उसी वैदिक धर्म के पैरेलल हमें क्या दिखाई देता है, उसी वैदिक धर्म के पैरेलल हमें आ, दिखता है बच्चों क्या, बौद्ध धर्म दिखता है और जैन धर्म दिखता है। तो जब वैदिक धर्म था तो उसके पैरेलल बौद्ध और जैन धर्म दिखता, और बौद्ध और जैन धर्म ने काफी ज्यादा क्या किया था उस समय, विकास भी हुआ था। आप देखते हैं कि जो मौर्यन किंग्स थे, चाहे हम बात करें चंद्रगुप्त मौर्य की, चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म के जो प्रचार प्रसार है उस पर काम कर रहा था, उसको संरक्षण दे रहा था। चाहे हम बात करें अशोका की, तो अशोक जो है वो बुद्धिज्म से रिलेटेड काम कर रहा था, उसके प्रचार प्रसार पर उसने काफी काम किया। तो वो टाइम पीरियड था जब हमें वैदिक धर्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म ये सब पैरेलल दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अगर मैं इसके बाद की भी बात करूं, मिडेवल की भी बात करूं, तो मिडेवल में भी अगर हमें इंडिया के नदर्न पार्ट पे इस्लाम रिलीजन दिखाई दे रहा है, तो भारत के दक्षिण में हमें कई सारे हिंदू राजा दिखाई देते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली ये जो बोल रहा है ना कि भाई भारत में एक धर्म था, जब आप भारत का इतिहास पढ़ते हो तो आपको वो लगता है कि नहीं नहीं, धीरे धीरे ये चीजें विकसित हुई हैं और हर धर्म के पैरेलल भारत के किसी ना किसी क्षेत्र में दूसरे धर्म का अस्तित्व बना हुआ है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि भारत विभिन्न धर्मों का प्रांगण है और जितने भी लोग सांप्रदायिक रूप से भारत में गड़बड़ करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जब हमने पढ़ा नहीं है, हमें समझ नहीं है, तो कई बार चार लोग मिलकर भड़का देते हैं और दंगे हो जाते हैं। लेकिन जब आप Ancient History को अच्छे से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, तो आपको पता लगेगा नहीं नहीं, लड़ने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। भारत जो है विभिन्न धर्मों का प्रांगण है, अलग अलग धर्म यहाँ पे सद्भावना से आज नहीं, एंशिएंट टाइम पीरियड से रहते आए हैं, ठीक है। चाहे मौर्यन का चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का संरक्षक था, लेकिन ऐसा नहीं था कि उसके टाइम पीरियड में वैदिक धर्म नहीं था या बुद्धिज्म नहीं था, वो था, लोग अपने हिसाब से अपने रिलीजन को फॉलो करते थे। या फिर अशोका के टाइम पीरियड में वो बुद्धिज्म का बहुत बड़ा फॉलोवर हुआ, इवन उसने उसका एक्सपांशन भी किया, अपने बेटा बेटी को लगा दिया जाओ बौद्ध धर्म को फैलाओ। लेकिन ऐसा नहीं था कि हार्मनी नहीं थी, उसके एम्पायर में बाकी रिलीजन को भी मानते थे, वैदिक रिलीजन को भी मानते थे, जैनिज्म को भी मानते थे, आप समझ पा रहे हैं। तो ये जो हार्मनी है ना, रिलीजियस हार्मनी, वो इंडिया में आज से नहीं, वो एंशिएंट टाइम पीरियड से एग्जिस्ट करती है और हमें कभी भी इस चीज को लेकर लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। इसलिए इतिहास को पढ़ने पर आपके अंदर ये समझ विकसित होगी कि इतिहास हमारा बहुत ही ज्यादा उस समय से ही काफी एक तरह से हार्मनी वाला रहा है, ठीक है। यहाँ पर यही बोल रहा है कि प्राचीन भारत में हिंदू धर्म, जैन धर्म, बौद्ध धर्म का उदय हुआ था। यहाँ पे इस्लाम का जिक्र इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि इस्लाम मतलब सेवन सेंचुरी एडी, तो हम अभी एंशिएंट में बात उसकी करेंगे ही नहीं, हम तो एंशिएंट पढ़ रहे हैं ना, वहां से तो मिडेवल चालू हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन फिर भी मैंने आपको हिंट दे दिया कि उस टाइम पीरियड में भी जहां इस्लामिक स्टेट्स थे तो उसके पैरेलल बहुत सारे हमें हिंदू राजा महाराजा के क्षेत्र दिखाई देते हैं दक्षिण भारत में, ठीक है। तो यहाँ पर यही बोल रहा है।
विजयनगर किंगडम। ओके, प्राचीन भारत में हिंदू, जैन, बौद्ध धर्मों का उदय हुआ, परंतु इन सभी धर्मों और संस्कृतियों का पारस्परिक सम्मिश्रण है, यानी कि बुद्धिज्म ने कुछ जैनिज्म से अडॉप्ट किया, जैनिज्म ने बुद्धिज्म से, इन दोनों से वैदिक ने, वैदिक से इन दोनों ने। आप समझ रहे हैं कि इनके बीच में बहुत सारी चीजें आदान प्रदान चलती चलती रही हैं। भले ही आज लोग अलग अलग रिलीजन को फॉलो करते हैं, भले सबका अलग अलग धर्म हमें दिखाई देता है, लेकिन इसके बावजूद सबकी जीवन पद्धति समान ही है। चाहे आप किसी भी रिलीजन के हो जाएं, जो आपका डे टू डे लाइफस्टाइल है, जो जीवन पद्धति, वो ऑलमोस्ट सबका सेम है। उसका रीजन क्या है? क्योंकि पैरेलली ये सारे रिलीजन जो है वो भारत में विकसित होते हुए दिखाई दिए। जब पैरेलली विकसित हुए तो ऐसा बिल्कुल एक्सट्रीम किसी का नहीं था, सब एक ही जैसी जीवन पद्धति को अपनाते हुए अपने अपने धर्मों को मानते हुए फॉलो करते हुए चले गए। ओके, तो ये आपको पता लगता है Ancient History से बहुत अच्छी समझ होती है कि किस तरह से वन बाय वन ये रिलीजन आ रहे हैं, ये विकसित हो रहे हैं, आपस में हार्मनी से रह रहे हैं, और इसका आप यूज कर सकते हैं आज के जो इतना बड़ा हमारे देश में इशू इशू होता है सांप्रदायिकता का, उसको निपटाने में डेफिनेटली जब आप ये पढ़ेंगे तो जो भी पढ़ता है उसको समझदारी आ जाएगी और वो चुप हो जाएगा। ठीक है, चलो अभी आगे बढ़ जाए बढ़ जाते हैं। देश का नाम और भौगोलिक विस्तार। और अब मैं इनमें से किसी भी चीज को लेकर आपको कोई भी डिबेट नहीं करना है, कुछ भी ऐसा विद्रोह वाला नहीं करना है कि अरे नहीं ऐसा था, ये बुक में लिखा है जो वो हम आपको पढ़ा रहे हैं। और जब आप इतिहास पढ़ते हैं, जो हिस्टोरियंस ने वहां पर बातें लिखी तो आपको इसके प्रॉपर एविडेंसेस भी मिलते हैं। ठीक है, तो हमें केवल पढ़ना है अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, इधर उधर का कोई भी फालतू डिस्कशन हमें नहीं करना है। ठीक है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। जब आप Ancient History पढ़ते हैं तो आज हमारे देश का नाम क्या है? भारत, इंडिया। इवन हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, हमारी संविधान सभा थी, जब वो कॉन्स्टिट्यूशन बना रही थी तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बड़े असमंजस में फंसी हुई थी, क्योंकि हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कुछ ऐसे मेंबर्स थे जो बोल रहे थे कि हमारे देश का नाम भारत होना चाहिए, भारत नाम हमारी संस्कृति को दिखाता है, भारत नाम हमारे इतिहास को प्रदर्शित करता है। वही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कुछ ऐसे भी लोग थे जिनका कहना था कि नहीं नहीं, हमारे देश का नाम इंडिया होना चाहिए, क्योंकि आज पूरे वर्ल्ड में हमारे देश को इंडिया नाम से रिप्रेजेंट किया जा रहा है, लोग इसे इंडिया नाम से पहचानते हैं। तो हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने भी समझदारी दिखाई और दोनों ही नामों को अडॉप्ट किया और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल वन में लिख दिया India that is Bharat. Okay, तो थोड़ा सा हमारे देश के नाम पर भी हम डिस्कशन कर लेते हैं कि बेसिकली हमारे देश का नाम जो है, जब आप Ancient History पढ़ते हैं तो वन बाय वन आपको पता लगेगा कि किस तरह से देश का नाम जो है वो हमें चेंज होते हुए दिखाई दिया। आपने बहुत बार सुना होगा भारतवर्ष टर्म सुना होगा, आपने हिंदुस्तान सुना होगा। ठीक है, तो ये जो टर्म्स है ना, ये कैसे आए हैं हमारे आ, बेसिकली हमें ये कैसे टर्म्स दिखाई देते हैं। कई बार आपने आर्यव्रत टर्म भी सुना होगा, जम्बू द्वीप भी सुना होगा। तो ये जब आप ancient history one by one पढ़ेंगे ना तो आपको पता लग जाएगा अच्छा यहाँ से ये चीज विकसित हो रही है और यहाँ से ये नाम पड़ा, फिर ये नाम पड़ा और आज हमें इस रूप में दिखाई दे रहा है। ठीक है, इतना ही नहीं, जब हम Ancient History पढ़ते हैं तो हमें पता लगता है हमारे देश का भौगोलिक विस्तार, जो आप बोल रहे हैं ना भारतवर्ष, जब आप बोल रहे हैं इंडिया, तो बेसिकली हमारा देश का भौगोलिक विस्तार कहाँ से कहाँ तक था। आज तो बहुत सारी चीजें हो चुकी हैं, पार्टीशन हो गया, बहुत सारी चीजें, लेकिन एक्चुअली जो हमारा देश था, हमारी टेरिटरी थी, उसके बारे में आपको Ancient History को पढ़ने से क्लैरिटी मिलती है। ओके, तो यहाँ पर बस यही बताया है कि आज हमारे देश में आ, हमारे देश को भारत नाम से जाना जाता है। तो एक्चुअली भारत नाम का ओरिजिन हमें कहाँ से दिखाई देता है? एंशिएंट टाइम पीरियड से ही दिखाई देता है। और एंशिएंट टाइम पीरियड का जो एक टॉपिक है जिसको आप बोलते हैं वैदिक एज के नाम से जानते हैं, या फिर जिसे आप वैदिक काल कहते हैं। तो ये जो भारतवर्ष टर्म है ना, ये पहली बार इसका ये कब इंट्रोड्यूस होता है? वैदिक काल में। तो पहली बार ये जो भारतवर्ष टर्म है ये हमें कहाँ पर दिखाई देता है? इस वैदिक काल में ये वर्ड का प्रयोग होते हुए हमें दिखता है। ओके, ये बात समझ में आ गई। अब क्यों? क्योंकि वैदिक टाइम पीरियड में आपको दिखाई देता है जितने भी आर्यंस थे वो कबीले के रूप में आ रहे थे और इन्हीं आर्यों का एक भरत नामक कबीला था और उसके नाम पर ये भारतवर्ष जो है वो हमें दिखाई दिया। तो जो वैदिक लिटरेचर है ना, वहां पर पहली बार हमें भारतवर्ष का जिक्र दिखाई देता है। क्लियर हो गया, सभी के समझ में आ गया भारतवर्ष की टेरिटरी क्या होगी। मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगी कि कहां से लेके कहां तक के कंसेप्ट को ये लोग भारतवर्ष कहते थे। ठीक है, आर्यव्रत जो है वो भी बताता है वैदिक लिटरेचर, वहां पर आर्यव्रत शब्द का भी प्रयोग किया गया। लेकिन जो आर्यव्रत है ना वो भारतवर्ष से छोटा हो जाता है। आर्यव्रत बेसिकली किसके लिए यूज किया जाता है? ये यूज किया जाता है जहां पर आर्यंस आए थे और रहे थे और बसे थे। तो आर्यंस आपको नदर्न इंडिया में दिखाई देते हैं ना, समझ में आ गया। तो आर्यव्रत जो टर्म वैदिक लिटरेचर में यूज किया था वो केवल और केवल इंडिया के नदर्न पार्ट के लिए यूज किया था। इवन जब आप आगे और Ancient History के बढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि जो कई सारे राजा हैं उनको बोला जाएगा आर्यव्रत पर इन्होंने अटैक किया था, वहां पर इन्होंने पूरा जीत लिया था, इन्हें आर्यव्रत कहा गया, ऐसे ऐसे। तो वो क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि वैदिक टाइम पीरियड में इस वाले रीजन के लिए, नदर्न इंडिया के लिए आर्यव्रत यूज हो रहा था। तो पहली बार जो हमारे देश को एक बोल रहे हैं ना कि एक एक पूरा रूप जो दिया जा रहा है वो हमें कहाँ दिखाई दे रहा है? वैदिक लिटरेचर में। आगे फिर एक और बार जिक्र मिलता है किसके लिटरेचर में? चाणक्य। तो चाणक्य भी एक और बार बात करता है किसकी? भारतवर्ष की चाणक्य बात करता है। क्लियर हो गया। और चाणक्य के ही टाइम पीरियड में हमें दिखाई देता है मौर्यन एम्पायर एस्टेब्लिश हुआ था और एक बहुत फेमस मौर्यन किंग है जिसका नाम है अशोका द ग्रेट किंग. तो अशोका वो किंग था जिसने ऑलमोस्ट जो भारतवर्ष की टेरिटरी डिफाइन की गई है ना, उस पूरे भारतवर्ष पर इसने अपना कंट्रोल किया था और ये चक्रवर्तिन के नाम से जाना गया था। ठीक है, तो जब आप Ancient History पढ़ते हैं ना तो आपको पता लगता है कि भाई ये नाम कहाँ से निकल कर आ रहा है। ठीक है, भारतवर्ष का कंसेप्ट तो आपको पता लग गया, लेकिन भाई हमारे देश को और भी नामों से जाना जाता है, जैसे आप बोलते हैं कि इंडिया है ना, या फिर हिंदुस्तान। तो ये टर्म कहाँ से निकल कर आ रहे हैं? तो इसमें कुछ विदेशियों का भी योगदान है, क्योंकि हमारा संपर्क एंशिएंट टाइम पीरियड से ही विदेशियों से रहा है। चाहे मैं बात करूं आर्यंस, आर्यंस भी एक तरह से विदेशी थे ना, सेंट्रल एशिया से मूव करके आए थे, आर्यंस आए। फिर उसके बाद से हम देख रहे हैं जो ईरानी है वो आ रहे हैं, उनका लगातार संपर्क रहा। इवन वैदिक आर्यंस के आने से पहले जब इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, सिंधु घाटी सभ्यता, क्रोनोलॉजी याद आ रहा है 2700 बीसी से लेके 1750 बीसी तक, तो जो वो टाइम पीरियड पीरियड था ना, हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता का भी आदान प्रदान था किसके साथ में, मेसोपोटामिया, मिस्र की सभ्यता के साथ। तो उनके साथ इनका लगातार व्यापार चल रहा था, तो वहां से भी कुछ टर्म्स हमें निकलते हुए दिखाई देते हमारे देश के लिए, क्योंकि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन, ये लोग यहाँ पर सिंधु नदी के चारों ओर रहकर व्यापार करते थे, तो जो मेसोपोटामियन सभ्यता वाले लोग थे ये लोग इनसे व्यापार करते थे, तो इन इन लोगों ने ही इनको एक तरह से नाम देना चालू किया कि सिंधु नदी के पास में जो लोग रहते हैं उन उस क्षेत्र के साथ हम व्यापार कर रहे हैं, तो उसको एक नाम आइडेंटिटी देनी चालू की। वै, वैदिक आर्यंस है, उन्होंने भारतवर्ष और आर्यव्रत का कंसेप्ट दिया, ठीक है। आगे चल के ईरानी आएंगे, ईरानी ने एक अलग कंसेप्ट दिया, आप समझ पा रहे हैं। तो ये जो हमारे देश का नाम बन रहा है ना, हिंदुस्तान, इंडिया, भारत, ये अलग अलग प्रकार के नाम है। इसका इतिहास आपको पता लगता है कब, जब आप प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ते हैं। और फिर हम अननेसेसरी इधर उधर की बातें नहीं करेंगे, हम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। तो इसलिए Ancient History पढ़ना जरूरी है। अभी हम यहाँ ये नहीं जिक्र करेंगे, वो जैसे जैसे आप चैप्टर पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे फ्लो में ये सारी चीजें आएंगी। तो यहाँ पर यही बता रहा है कि भारत का जो ये नाम है या भारत की जो एकता है, इसको विदेशियों ने भी स्वीकार किया है। सबसे पहले सिंधु तटवासी के संपर्क में आने वाले जो लोग थे उन्होंने इस रीजन के लिए, पहले इस वाले रीजन के लिए यूज किया गया था, जो स्पेसिफिक ये वाला रीजन है इंडिया का, इसके लिए यूज किया गया था सबसे पहले क्या कि भाई सिंध वाले जगह से व्यापार कर रहे थे जो लोग, हमें दिखाई देते मेसोपोटामियंस वगैरह, तो उन्होंने सबसे पहले सिंधु, इंडस, इंडस मतलब वो जो आपकी सिंधु नदी है उसके उसके नाम पर इंडस इसको नाम दिया। आगे चलकर ईरानी भाषा में हमें दिखाई देता है कि पहली बार हिंद शब्द जो है वो निकल रहा है संस्कृत के सिंध से, हिंद निकल जा रहा है, ठीक है। फिर आगे हमें कुछ और जो ईरानी इंस्क्रिप्शन थे उसमें सिंधु क्षेत्र नाम मिला, सिंधु क्षेत्र, ठीक है, जो सिंध वाला रीजन है वहां के लिए सिंधु क्षेत्र यूज किया गया। फिर हमें हिंदुस्तान का जिक्र मिलता है कहाँ पर, तो हमें पता लगता है कि ईरानी ही जो सासानी एम्पायर था, यहाँ पर सासानी एम्पायर था, उसके द्वारा हमें पता लगता है हिंदुस्तान वाला टर्म यूज किया जा रहा है। तो वन बाय वन हम ये सारी चीजें पढ़ेंगे, यहाँ पर आपको ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, जैसे जैसे चैप्टर्स आएंगे इसको हम डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। फिर आगे चल के धीरे धीरे देश का नाम इंडिया, तो ये जो कैसे हो रहा है ना देश के नाम में परिवर्तन, ये सारी चीजें हम यहाँ से डिस्कस करेंगे कि अरबों के अरबों ने क्या नाम दिया, ईरानियों ने क्या नाम दिया, इस तरह से ये डेवलप हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पर बात करें अगर हम टेरिटोरियल रीजन की, जैसे मैंने आपको एक टर्म यूज किया है भारतवर्षा, भारतवर्ष बेसिकली किसे इंडिकेट करता है, मतलब कौन सा इंडिया का पार्ट है जिसको हम भारतवर्ष कह रहे हैं। तो हमें पता लगता है कि बहुत सारे जो दार्शनिक थे, कवि थे, शास्त्रकार थे, सबने काफी बताया है भारतवर्ष के बारे में, ठीक है। भारतवर्ष मतलब पूरे भारत का एक रूप। अब वो एक रूप कहाँ से कहाँ तक है, आप कैसे बताओगे कि यहाँ से लेके यहाँ तक एक पूरा भारतवर्ष है? तो हमें पता लगता है कि भारतवर्ष जब भी टर्म यूज किया जाएगा तो इसका मतलब है हिमालय से लेके कन्याकुमारी तक का क्षेत्र, यानी कि उत्तर में हिमालय से दक्षिण में कन्याकुमारी तक, ठीक है। पूरब में ब्रह्मपुत्र की घाटी से लेके पश्चिम में सिंधु पार तक, पूरब में ब्रह्मपुत्र की घाटी से लेकर पश्चिम में सिंध पार तक का ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है, इसके लिए यूज किया जा रहा था क्या बच्चों, भारतवर्ष। वैदिक टाइम पीरियड में भी जो भारतवर्ष की बात की गई है वो इसके लिए किया गया है। और वैदिक टाइम पीरियड में जो आर्यव्रत की बात की गई वो केवल इस वाले नदर्न इंडिया वाले रीजन के लिए किया गया। आई होप यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है। आगे चल के चाणक्य भी भारतवर्ष का जिक्र करते हैं, वो भी इसी पूरे भारतवर्ष की बात करते हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखना है कि भारतवर्ष ये बोल रहे हैं, लेकिन इनके अंदर वो नेशनैलिटी वाली फीलिंग नहीं है, मतलब वो राष्ट्रीयता वाली भावना नहीं है। एक्चुअली जो राष्ट्रीयता वाली भावना है वो हमें कब दिखाई देती है, ब्रिटिश जब इन्वेड करते हैं, ब्रिटिश ने वन बाय वन ऑक्यूपाई किया, उसके बाद से 1857 का रिवोल्ट हुआ, वहां पे छोटी सी झलक मिली और आगे चल के वो बड़ी झलक में बदलेगी कब, जब नेशनल मूवमेंट स्टार्ट होते हैं, धीरे धीरे कांग्रेस ने नेशनैलिटी वाली फीलिंग डेवलप कर दी थी। ओके, तो राष्ट्रीयता वाली यहाँ पे भावना नहीं है। अब आप बोलोगे राष्ट्रीयता की भावना नहीं है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब आ, अशोका रूल कर रहा था, जब चाणक्य भारतवर्ष का जिक्र करते हैं और हमें मौर्यन एम्पायर दिखाई दे, तो मौर्यन एम्पायर ने अपने एम्पायर को भारतवर्ष नहीं कहा, ठीक है। टेरिटरी जरूर बताई गई कि ये भारतवर्ष है, लेकिन मौर्यंस क्या बोल रहे हैं, मौर्य साम्राज्य, क्लियर हो गया। या फिर आगे गुप्तास भी हमें रूल करते हुए देखते हैं, दिखाई देते, तो वो भी क्या बोलते हैं, गुप्ता एम्पायर, है ना। ये जितने हमें महाजनपद दिखाई देते हैं, मगध, मगध एम्पायर। तो बेसिकली भारतवर्ष का कंसेप्ट तो आ चुका था कि यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा हमारा भारतवर्ष है, लेकिन इसके बावजूद वो भारतवर्ष के लिए राष्ट्रीयता की भावना नहीं थी। बेसिकली वो क्या था कि हमारा यही है राष्ट्र और ये पूरी हमारी टेरिटरी, मतलब वो इस पूरी टेरिटरी को अपने कंट्रोल में करना चाहते थे, जिसको भारतवर्ष से डिफाइन किया गया था। आप समझ पा रहे हैं, क्लियर हो गया है, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ जाते हैं, तो यहाँ पर यही लिखा है, आगे बोल रहा है कि देश का टेरिटरी ये जो आपको दिखाई दिया, इसी टेरिटरी में जिसको आप भारतवर्ष कह रहे हैं, इसी टेरिटरी में जो रूल करने वाले थे वही आगे चलकर किस नाम से जाने गए, चक्रवर्तिन के नाम से जाने गए। और हमें देखो यहाँ पर एनसीईआरटी तो बोल रहा है दो बार, लेकिन ये जो पहली बार वाला है ना अशोका, अशोका के बारे में ही हमें एक्चुअली पता लगता है, क्योंकि उसके इंस्क्रिप्शन फैले हुए थे पूरे इंडिया में, तो हमारे पास आर्कियोलॉजिकल एविडेंस था, बहुत सारे लिटरेरी सोर्सेस थे जो पता लगता है कि जो अशोका के टाइम पीरियड का एम्पायर था ना, ये ऑलमोस्ट भारतवर्ष पर था। इसमें भी अगर मैं बोल दूं कि तो जो सुदूर जो नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया वाला पार्ट है, जो दक्षिणी जो दक्षिणतम भारत वाला हिस्सा है, केरला और उसके आसपास का थोड़ा सा क्षेत्र, उसको छोड़ दे तो ऑलमोस्ट पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर अशोका ने कंट्रोल किया था और उसे चक्रवर्ती का टाइटल भी मिला था। एक और बार हमें जिक्र पता लगता है किसका, हर्षवर्धन का पता लगता है, लेकिन उसके बारे में बेसिकली उसके दरबारी कवि ने ही लिखा था, तो बहुत एग्जैक्ट हमें आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस नहीं मिलते हैं। लेकिन सॉरी समुद्रगुप्त के काल पीरियड में हमें पता लगता है कि हर्षवर्धन नहीं, समुद्रगुप्त, इसको करेक्ट कर लेंगे आप लोग, समुद्रगुप्त के गुप्ता एम्पायर का जो रूलर था, इसके टाइम पीरियड में पता लगता है जो इसका कवि था उसने लिखा था कि भाई इस इस तरीके से इसने नॉर्थ में इन्वेट किया, इसने साउथ में इन्वेट किया, बहुत सारे ट्राइबल रूलर्स को इसने पराजित किया। तो उससे हमें ये तो क्लिक हुआ कि कहीं ऐसा है कि भाई इसने पूरे ऑलमोस्ट इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे कंट्रोल किया, लेकिन बहुत सारे एविडेंसेस, आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस वगैरह हमें नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि भारतवर्ष का कंसेप्ट था और ऑलरेडी था। ये रहा हमारा भारतवर्ष, जिसमें से अभी थोड़ा पार्टीशन की वजह से चीज़ें हाथ से निकल गई हैं। तो ये सब पता लगता है जब आप Ancient History पढ़ते हैं ना, तो वन बाय वन आपको क्लैरिटी आएगी कि भाई ये कैसे हुआ, कैसे हमारा एक पूरा टेरिटरी था, फिर धीरे धीरे हम एंशिएंट से मिडेवल की तरफ जाएंगे, फिर पता लगेगा भारत से कैसे कैसे कुछ क्षेत्र गए, फिर मिडेवल से जब आप मॉडर्न में जाएंगे फिर पता लगेगा कि भाई नेशनल मूवमेंट, फिर पार्टीशन, फिर पूरी कहानी आप पढ़ोगे तो फिर आपको ये वाला समझ पा रहे हैं। तो ये बेसिक्स क्लियर होंगे तभी आप आज के लेवल पर चीज़ों को रिजॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। भारत में भाषाएं, भाषाओं को लेकर तो बहुत विवाद है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि एक्चुअली लैंग्वेज को लेकर बहुत सारे इश्यूज होते हैं। ऑफिशियली अगर मैं बात करूं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का स्केड्यूल नंबर 8, वो 22 लैंग्वेजेस की बात करता है, लेकिन बहुत सारी भाषाएं हमारे देश में, बहुत सारी बोलियां हैं, थाउजेंड्स में हमें बोलियां दिखाई देती हैं। जैसे मैंने बोला कि इंडिया का कल्चर इतना रिच है कि हर 10 किलोमीटर पर आपको नई बोली मिल जाएगी, मतलब थोड़ा थोड़ा उसमें डिफरेंस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि भले आज भारत में इतनी सारी भाषाएं बोली और उसको लेकर लोग मर मिटने पे आ जाते हैं कि मेरी लैंग्वेज के बारे में, मेरी बोली के बारे में कैसे बोला, लेकिन एक्चुअली इन सबको समझना होगा। क्या समझना होगा, जब आप Ancient History पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि भैया तुम्हारी सारी भाषाओं का मूल एक ही है, यहीं से तुम सारी लैंग्वेजेस बोलियां निकल रही हैं, उनमें नए नए चीजें जुड़ती गई, नए नए अपभ्रंश जुड़ते गए और फिर उसका एक नया रूप हमें दिखाई दिया, जिसे आज आप विकसित रूप कह रहे हो। वो कई हजार साल का एक प्रक्रम था। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर ये पता पता लग रहा है Ancient History पढ़ने से ये विवाद सॉल्व हो जाएगा कि थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास अगर मैं बात करूँ, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व, यानी कि किसकी बात चला गया, जीरो के पहले वाली बात कर रहा है। तो हमें पता लगता है कि प्राकृत देश भर में संपर्क भाषा का काम करती थी, प्राकृत हो गया, पाली हो गया, इन्हीं का ज़्यादा यूज करते थे। इवन आप देखते हैं महात्मा बुद्ध जी जो है वो पाली, और जो आपका आ, क्या बोलते हैं महावीर स्वामी है वो प्राकृत, और उसके पहले हमें दिखाई देता है संस्कृत। लेकिन संस्कृत का थोड़ा सा हमें ये दिखता है ना कि जो आ, थोड़े ज़्यादा सुपीरियर लोग होते थे, बड़े लोग होते थे, पढ़े लिखे लोग होते थे, वो ज़्यादा उस लैंग्वेज का यूज़ करते थे। लेकिन जो कॉमन पीपल थे ना वो ज़्यादातर पाली प्राकृत भाषा का। तो बोल रहा है कि ईसा पूर्व तीसरी सदी तक हमें दिखाई देता है कि प्राकृत देश भर की देश भर की सॉरी देश भर की संपर्क भाषा का काम करती थी, ठीक है। और इसका हमें कैसे प्रूफ मिलता है? अशोका का इंस्क्रिप्शन। जब आप अशोक के अभिलेख को देखते हैं, अब आप बोलोगे अभिलेख क्या है, बिल्कुल तनाव नहीं लेना है, आगे मैं आपको बताऊंगी कि अशोका ने अपने टाइम पीरियड में आ, पत्थरों पर, धातुओं पर अलग अलग तरीके से अपनी बातें खुदवा के लिखवानी चालू की थी, उसको हम बोलते हैं इंस्क्रिप्शन, ठीक है। तो अशोका के इंस्क्रिप्शन से हमें ये एविडेंस मिला था, ठीक है। आगे बोल रहा है कि बाद में जो प्राकृत जो डेवलप हुआ था डेवलप हुआ था अशोका के टाइम पीरियड में, उसका स्थान किसने ले लिया था? संस्कृत ने ले लिया। और जो संस्कृत है वो देश के अलग अलग भागों में हमें राजभाषा के रूप में दिखाई देता है। स्पेशली गुप्तास के टाइम पीरियड में या कुषाण से चालू हो जाता है, कुषाण से लेकर गुप्तास के टाइम पीरियड तक संस्कृत जो है बहुत फलती फूलती है। इवन बहुत सारे बौद्ध टेक्स्ट भी हमें कुषाण के टाइम पीरियड से संस्कृत में दिखाई देने लग जाते हैं। ओके, फिर बोल रहा है कि इतना ही नहीं, आगे पता लगता है कि बहुत सारे आ, ऐसे रामायण और महाभारत जो हमारे महाकाव्य एपिक्स हैं, इनको पढ़ने में लोगों की बहुत रुचि थी। इवन दक्षिण भारत की भी मैंने आपको बोला सांस्कृतिक आदान प्रदान होता रहा है। तो हमें पता लगता है कि ये जो दो महाकाव्य हैं नॉर्थ के, महाभारत रामायण, इसको तमिल प्रदेशों के व्यक्तियों ने भी अपनी रुचि जताई पढ़ने में। और इसके लिए हमें पता लगता है कि भले महाभारत रामायण की मूल रचना संस्कृत में हुई थी, लेकिन फिर इन्हें दक्षिण भारत की विभिन्न स्थानीय भाषाओं में ट्रांसलेट किया गया, ठीक है। तो कुल मिला के अगर मैं लैंग्वेजेस की बात करूं तो आपको ध्यान रखना है कि आज इतनी सारी लैंग्वेज है, लेकिन ओरिजिन इसका वहीं से है, वहीं से हमें दिखाई देता है। धीरे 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 अलग अलग रूप में ये विकसित होती गई। तो इसको लेकर कभी भी विवाद नहीं करना। और जब आप पढ़ोगे ना इतिहास, जब आपको पता लगेगा तो आपको लगेगा विवाद का कुछ इशू ही नहीं है, मूल एक ही है, पैतृक एक ही है, बस आगे निकलकर आपकी ब्रांचेस बढ़ गई हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, भारत में वर्ण व्यवस्था, भाई ये बहुत जटिल रूप हो चुका है, ठीक है। वर्ण व्यवस्था बेसिकली इंट्रोड्यूस्ड कब हुआ था? आर्यंस के टाइम पीरियड में, ठीक है। वैदिक आर्यन जब इंडिया में आए थे तब ये वर्ण व्यवस्था लाया गया था। और ये तो पढ़ना सबसे ज्यादा सभी के लिए जरूरी है ताकि क्लैरिटी आए, जो हम कई बार बहुत बड़े बड़े विवाद में फंस जाते हैं। तो जो वैदिक काल में जो आर्यंस भारत में आए थे, हमें पता लगता है वैदिक काल का भी बेसिकली दो टाइम पीरियड है, हम डिटेल से नहीं पढ़ेंगे क्योंकि चैप्टर नहीं है ये, जस्ट बेनिफिट क्या होने वाला है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। तो वैदिक एज जो है ना, इसको हम दो टाइम पीरियड में डिवाइड करते हैं। एक 1500 से लेकर अप्रॉक्स 1000 बीसी या ईसा पूर्व तक का काल, इसको बोला गया था अर्ली वैदिक या फिर इसको ऋग वैदिक काल के नाम से जाना गया था, ठीक है। आगे पता लगता है हमें कौन सा टाइम पीरियड, सॉरी आगे पता लगता है हमें कौन सा टाइम पीरियड, तो वन थाउजेंड बीसी से लेकर सिक्स हंड्रेड बीसी या छह सौ ईसा पूर्व तक का टाइम पीरियड है, इसे क्या बोला गया था, लेटर वैदिक या फिर उत्तर वैदिक काल के रूप में जाना गया। हैंडराइटिंग थोड़ी गड़बड़ आ रही है, कोई बात नहीं, आगे से ध्यान से बना देंगे, ठीक है। उल्टा पड़ रहा है मेरा हाथ इधर से। तो मैं आपको ये बोल रही थी बेसिकली कि जो वैदिक काल है ना, इसके भी दो टाइम पीरियड थे। अभी जो अर्ली वैदिक टाइम पीरियड था, ऋग्वैदिक टाइम पीरियड, यहाँ पे पहली बार वर्ण व्यवस्था लाया गया था। वर्ण व्यवस्था बेसिकली ये था कि भाई समाज को थोड़ा सा एक रूप देने के लिए लाया गया था कि भाई हम क्यों ना, जो समाज में लोग अलग अलग काम कर रहे हैं, कोई पढ़ाने का काम करता है, कोई पूजा करने का काम, कोई रक्षा करने का काम कर रहा है यानी युद्ध लड़ने जा रहा है, कोई जो है छोटे मोटे क्या बोलते हैं कृषि हो गया, शिल्प हो गया, इसका काम कर रहा है, कोई जो है वो जानवरों को जलाना, चमड़े, इस तरीके के काम कर रहा है। तो क्यों ना हम इनका एक ग्रुप बना दें ताकि समाज जो है और ज़्यादा सेटल टाइप का लगे, स्थायी टाइप का लगे। तो उस वजह से वर्ण व्यवस्था को लाया गया था, ऑक्यूपेशन बेस्ड, यानी कि आ, आपके काम के आधार पे लाया गया था। और यहाँ पे चार वर्ण बांटे गए थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ठीक है। लेकिन आगे चल के स्टेबिलिटी के लिए और स्टेबिलिटी कि भाई मैं जहां पर हूँ मेरी कुर्सी छीने मत, मतलब मैं जिस जगह पर हूँ वो थम जाए, ये अदला बदली ना हो। क्योंकि अर्ली वैदिक टाइम पीरियड तक तो ये था कि भाई एक घर के अगर चार बच्चे हैं, एक बच्चा पढ़ाने का काम या पुजारी का काम, एक बच्चा युद्ध करने का काम और एक बच्चा आ, खेती करने का काम और एक शिल्प का काम कर रहा है, तो एक ही घर में चार वर्ण बोले जा सकते थे, ठीक है। यानी ये अदला बदली चल रही थी। और मैंने आज पढ़ाया, अगले दिन मैं युद्ध कर रही हूँ, तो मैं ब्राह्मण से किस में कन्वर्ट हो गई, क्षत्रिय में कन्वर्ट हो गई। तो ये जो चेंजेस हो रहे थे इसको रोकने के लिए और ज्यादा जटिल करने के लिए क्या किया गया, एक तरह से अपना डोमिनेंस बनाने के लिए लेटर वैदिक टाइम पीरियड में इसको ऑक्यूपेशन से हटा के कैसा कर दिया गया, बाय बर्थ कर दिया गया कि अब भाई जिसके जो क्षत्रिय उसके घर में पैदा क्षत्रिय, वैश्य का वैश्य, शूद्र का शूद्र, ब्राह्मण का ब्राह्मण, चाहे लायक हो चाहे नालायक हो, तुम्हारा उस पर वंशानुगत अधिकार हो गया। तो यहाँ से ये वर्ण व्यवस्था आई। फिर आगे चल के हमें दिखाई देता अलग अलग एम्पायर्स, मैं आप, आपको बताऊंगी मौर्यंस के, जब मगध दिखाई देगा, मगध के बाद मौर्यंस दिखाई देता है किस तरह से, फिर उसके बाद से हमें बहुत सारे फॉरेन इन्वेडर्स दिखाई दिए। तो किस तरह से ब्राह्मण्स जो हैं वो जो रूलर हो गए वो सारे क्षत्रिय कहलाएंगे ना, तो अब उनको जगह देने के लिए जाति व्यवस्था आएगी, जातियों में उपजातियां निकलेंगी। इवन जो विदेशी रूलर्स थे उनको भी एक आ, आ, बोल सकते हैं मान्यता देने के लिए किस तरह से नई नई जातियां बनाई, उनका सम्मिश्रण बना, बहुत कुछ हमें ऐसा होते हुए दिखाई देता है, ठीक है। तो ये जो वर्ण व्यवस्था है, जाति व्यवस्था है, ये कहाँ से इंट्रोड्यूस्ड हुई, किस वजह से इसको लाया गया था, प्रेजेंट डे हमारी सोसाइटी में क्या इंपैक्ट पड़ा, जब आप जान जाओगे तभी तो आज की जो वर्ण व्यवस्था है जहां पर लोगों के साथ जहां पर गलत, देखो वर्ण व्यवस्था अच्छा बुरा ये नहीं मैं बोल रही हूँ, मैं सिर्फ ये बोल रही हूँ कि अगर उससे किसी को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, कोई भी ऐसी चीज जिससे किसी का एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है तो वो खराब है, ठीक है। तो जहां पर एक्सप्लॉइटेशन चालू वहां पर खराब, और आप रोकोगे कैसे इसे, जब आपको उसका रीजन पता होगा तभी आप तर्क दे पाओगे ना कि भाई ये चालू हुआ था, यहाँ पर आया है, एक्चुअल रूप ये है, ये तो जटिल रूप है, ये ये गलत है।
वो सही है। आप समझ पा रहे हो? तो बस यही है, जब आप Ancient History पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा कि वर्ण व्यवस्था कैसे लाई गई थी, जातियां कैसे लाई गई, शंकर जातियां कैसे बनी, मतलब जहाँ पे सम्मिश्रण होता है वो सब आपको पता लगता है। इवन इतना ही नहीं, जो जाति व्यवस्था, जो वर्ण व्यवस्था है, इन्होंने केवल हिंदू रिलीजन की नहीं बल्कि आगे चल के जो आपको दिखाई देता है क्रिश्चियनिटी या इस्लाम, इन दोनों पर भी इसका इम्पैक्ट पड़ता है। समझ में आया? तो ये भी हम जानेंगे कि कैसे इन पर इम्पैक्ट पड़ा, क्या क्या हमें इनमें भी फिर इस तरह का कुछ प्रभाव पड़ते हुए दिखाई दिया, वो भी हम जानेंगे कि यहाँ पर भी कैसे ब्रांचेस निकलनी चालू हो गए। तो जब आप एंशिएंट पढ़ोगे तो ये सारे क्वेश्चन जो है वो आपके सॉल्व होंगे। अब ये नहीं बोलना है कि हमको जान के क्या करना है, क्योंकि आप जिस पद पर जा रहे हैं आपके लिए जानना जरूरी है ताकि आप इसको ग्राउंड लेवल पर एग्जीक्यूट कर सके और जो हमारे देश में आज प्रॉब्लम्स आ रही है ना, जो हमारे देश में दिक्कतें आ रही हैं, उसको आप इस आधार पर रिजॉल्व कर सके। ठीक है, चलो यहाँ तक समझ में आ रहा है? एक बार कमेंट सेक्शन में बता दो। देखो बस अभी इस चैप्टर का मोटिव इतना ही है कि आपकी जिज्ञासा बढ़ाना कि आप इतिहास पढ़ो, क्योंकि बच्चे के दिमाग में पहले आ जाता है क्यों पढ़ें, तो इसलिए पढ़ना है। और आपको केवल रटना नहीं है, मतलब पढ़ेंगे तो सारे बच्चे, जब आप एग्जाम देने जा रहे हो तो डेफिनेटली पढ़ोगे, लेकिन हम ऐसे पढ़ लेते हैं कि भाई ये हमारा स्टोन एज, स्टोन एज है, इंडस वैली सिविलाइजेशन है, वैदिक एज आ गया, फिर महाजनपद आ गया, मौर्यन आ गया, पोस्ट मौर्यन आ गया, गुप्ताज आ गया, पोस्ट गुप्ता आ गया, खत्म। ये ऐसे नहीं पढ़ना है। आप जब इन क्रोनोलॉजी को पढ़ोगे तो आपको अलर्ट हो जाना, आपको पढ़ना अच्छा स्टोन एज आया, क्या कल्चर, क्या सोसाइटी, क्या इकॉनमी, क्या पॉलिटिकल सिस्टम, यहाँ से हम गए इंडस वैली सिविलाइजेशन में, यहाँ पे क्या चेंजेस आए पॉलिटिकल सिस्टम में, रिलीजन में, सोसाइटी में, इकॉनमी में। अच्छा यहाँ पर रिलीजन ऐसा था, यहाँ पे ये नई चीज इंट्रोड्यूस हुई है, ये इंडियन सोसाइटी में यहाँ से घुसा है जिसे आज हम फॉलो करते हैं। आप समझ पा रहे हैं? तो अब जब आप पढ़ेंगे ना तो आपका तरीका बदल जाएगा पढ़ने का, आपको वो क्रोनोलॉजी और डेटा रट कर एग्जाम में नहीं जाना, आपको कंसेप्ट के साथ में जाना है कि अच्छा ये ये चेंजेस हुए। जितना अच्छे से एंशिएंट के चेंजेस को समझोगे उतनी सुंदरता से मिडेवल तक जाओगे और उतनी सुंदरता से मॉडर्न तक जाओगे, और फिर देखना आप बिल्कुल ज्ञान प्राप्ति, वो बुद्ध जी वाला और जय आ, क्या बोलते हैं महावीर स्वामी जी वाला, आपको क्या बोलते हैं ज्ञान प्राप्ति हो जाएगा। ठीक है, कैवल्य। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पर बोल रहा है वर्तमान में अतीत की प्रासंगिकता। जैसे मैंने अभी आपको बोला है कि Ancient History पढ़ने से ये सारी चीजें आपको क्लियर होंगी। तो अब आएगा कि भाई आ, कैसे प्रेजेंट डे, मॉडर्न डे हम इसको कैसे यूज कर सकते हैं, आज आपका जो समय चल रहा है इसमें हम किस तरह से अपने Ancient History का यूज कर सकते हैं। तो हमें पता लगता है कि आधुनिक काल में हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। वो प्रॉब्लम क्या होती है बेसिकली, आप अपने समाज, किसी भी समाज को आप देखोगे ना, समाज को देख के पता लग जाएगा कि अरे यार यहाँ पर ये ये इश्यूज चल रहे हैं। और अगर समाज में कोई जटिलता है, कुछ इश्यूज है, तो उसका डेफिनेटली पूरे देश पर इम्पैक्ट पड़ता है, कैसे देश की इकॉनमी पे, देश के पॉलिटिकल सिस्टम पे, हर चीज़ पर उसका इम्पैक्ट पड़ता है, एजुकेशन, हेल्थ, हर तरीके से। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि हमारे देश में बहुत सारी दिक्कतें हैं, उसको हमें एक्सेप्ट करना होगा और भारत में सभ्यता विकास की धारा इन सामाजिक भेदभाव की वृद्धि के साथ साथ बढ़ी है। मतलब अगर हम बात करें एंशिएंट टाइम पीरियड से आज तक की, तो बोल रहा है कि जैसे जैसे हमें दिखाई देता है इंडिया जो है सिविलाइज्ड होता गया है, उस उस तरीके से, मतलब वैसे तो क्या होता है सभ्यता सिविलाइज्ड मतलब कि चीज़ें थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए, लेकिन अगर मैं सोसाइटी के लेवल पर, ग्राउंड लेवल पर बात करूं तो जैसे जैसे भारत विकसित हुआ है ना, ये समस्याएं भेदभाव वाली बढ़ी हैं, सामाजिक भेदभाव में वृद्धि हुई। आज भारत बहुत मॉडर्न हो गया और उतना ही ज़्यादा सामाजिक भेदभाव बढ़ चुका है। अतः प्रकृति मूलक और मानव मूलक कठिनाइयों पर विजय पाने के लिए हमें अपने पूर्वजों के पास लौटना पड़े लौटना पड़ेगा, है ना। कई आपने ऐसे सोशल रिफॉर्मर्स देखे होंगे, जब आप पढ़ेंगे आ, सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, वहां पे ये टर्म यूज किया जाता है, वेदों की ओर लौटो, ठीक है। यानी कि वो जान रहे हैं कि आज जो आप रूप, मतलब एक्चुअली आज बहुत सारे लोग वेदों का हवाला देते हैं, बहुत सारे लोग कुरान का हवाला देते हैं, अलग अलग जो अभी आपके रिलीजियस टेक्स्ट है आप उनका हवाला दे देते हैं, लेकिन एक्चुअली जो लोग हवाला दे रहे हैं उनको पता ही नहीं उसमें लिखा क्या है, उन्होंने पढ़ा ही नहीं है कि उसमें क्या लिखा है, लेकिन वो उसका हवाला देते हैं। तो यहाँ पर यही बोल रहा है कि जब आप इन सारे Ancient History के चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ेंगे, आप बेसिक्स जानेंगे, तो आप इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएंगे। समझ में आ गया है? जब आप वेद पढ़ोगे, जब आप अपने धार्मिक ग्रंथ पढ़ोगे अन्य, तभी तो आपको पता लगेगा वो क्या बोल रहा है और आपने उसका क्या बवाल बना दिया है। समझ में आ रहा है? चलो आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट बोल रहा है कि अगर मैं प्रेजेंट डे की प्रॉब्लम्स बताऊं, इतनी देर से मैं प्रॉब्लम बोल रही हूँ, तो एक्चुअली हमें क्या दिखाई दे रहा है भारत में? जातिवाद, है ना, जात पात की चीजें, और बार बार इस चीज को लेकर हमें गलत माहौल बनता हुआ देश में दिखाई देता है। तो डेफिनेटली अब कोई आपके देश में व्यापार करना चाह रहा है और जात वात को लेकर रोज आए दिन भिड़ जाओ। फॉर एग्जाम्पल, मेरे घर से मुझे एक ग्रॉसरी की शॉप पर जाना है, जो मेरा एक रास्ता है, छोटा रास्ता है, वहां से रोज जाती थी और वहां पे दो लोग रोज लड़ रहे हैं, तो मैं अब अपना रास्ता बदल लूंगी, अब मैं दूसरे रास्ते से जाऊंगी, भले रास्ता वो लंबा हो। तो कोई भी ऐसे माहौल में व्यापार हो गया, इकॉनमी हो गया, इन सब पर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, ना देश के लेवल से बल्कि उसकी छवि भी खराब होती है दूसरे देशों में कि अरे यार ये तो जाति के लिए लड़ते हैं, अरे यार ये तो सांप्रदायिकता, आप समझ पा रहे हैं। तो ये यही बोल रहा है कि इससे हमारे देश में जो जात पात चल रही है, जो जातिवाद की भावना को लेकर कई बार हिंसात्मक गतिविधियां हो जाती है, सांप्रदायिकता को लेकर हिंसात्मक गतिविधियां होती है, उसको हम रोक पाएंगे, ठीक है। और जो हमारे सामाजिक विकास में बाधा बनी हुई है इसको हम वन बाय वन दूर कर पाएंगे। जब आप एंशिएंट पढ़ोगे तो एंशिएंट का यूज देख लिया कितना ज्यादा है, ठीक है। आगे बोल रहा है कि प्राचीन भारत के अध्ययन से हम तह में पैठ कर पाते हैं, मतलब हम जा जा सकते हैं बैकग्राउंड में और जाकर हम सब पता लगा सकते हैं कि ये चीज शुरू कहाँ से हुई। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं एज अ वुमेन एज अ वुमेन मैं बात करूं, जैसे कि आ, पहले चलता था, क्या बोलते हैं ये बाल विवाह है ना, चाइल्ड मैरिज, वो होता था। जब मैं पढ़ी तो मुझे पता लगा अच्छा यहाँ से इंट्रोड्यूस्ड हुआ, वैदिक टाइम पीरियड में तो हो ही नहीं रहा था। फिर वुमेन्स का स्टेटस हमें पता लगता है कि जो वुमेन थी पहले इनका सिचुएशन अच्छा था, जब वैदिक कल्चर को पढ़ा, अर्ली वैदिक टाइम पीरियड में अपने हस्बैंड के साथ में पार्टिसिपेट करती थी यज्ञ आहुति में, धीरे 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 उनको घर तक समेट के रख दिया गया। आप समझ पा रहे हैं, मुझे ये चीज़ें पता लगी। फिर हम देखते हैं आगे चल के, बहुत आगे चल के first century B C A D के आसपास आप देखते हैं सती प्रथा इंट्रोड्यूस्ड हुई, पति मर गया तो उसके साथ उसको ले जाकर जला दो, तो अच्छा यहाँ से ये इंट्रोड्यूस्ड हुआ है ना। तो ये सारी चीजें जो है कुरीतियां कैसे आई भारत में वो आप पढ़ पाते हैं। और जब आपको पता लगता है कि अच्छा यहाँ से ही इंट्रोड्यूस्ड किया गया है, एक्चुअली ये था नहीं, इसको बोल दिया गया आज रीति रिवाज के नाम पर जबरदस्ती चिपका दिया गया, लेकिन ये था ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता था ना हमारे ग्रंथ इसका हवाला दे रहे हैं ना इंडियन सोसाइटी में पहले एग्जिस्ट करता था। इसको लाया गया अपने अपने हित के लिए, जहां जहां जिसको जो बेनिफिट लग रहा था चिपका दिया, जहां मेल को लग रहा था कि भाई मेरा पैट्रियार्कल सोसाइटी खतरे में लगा, औरतों को घर में रख दो, आप समझ पा रहे हैं। तो इसको धीरे धीरे ऐड किया गया अपने अपने बेनिफिट्स के लिए। तो जब आपको ये पता लगेगा तो आप क्या करेंगे, आप जाति प्रथा को खत्म करेंगे, महिला की जो पराधीनता है उसको आप हटाएंगे। आपने बोला कि भैया ये आपने जो सती प्रथा चालू की ये गलत है अपने आप में, जब सती प्रथा गलत है तो आप इसे रोको। आप जिस जिस लोगों ने हवाला दिया, आपने एंशिएंट पढ़ा हुआ, आपने बोला नहीं एग्जिस्ट ही नहीं करता था, जिसने भी अपने धार्मिक ग्रंथ या अन्य चीजों का हवाला दिया आप बोलोगे नहीं एग्जिस्ट ही नहीं करता था, ये तो ये तो बाद में इंट्रोड्यूस किया गया। आप समझ पा रहे हैं। वुमेन वुमेन्स की सिचुएशन आप दिखा पाओगे कि भाई सोसाइटी सिविलाइज्ड होती गई और हमारी स्थिति यहाँ से यहाँ आती गई, ठीक है, आप समझ पा रहे हैं। इवन जब आप देखते हैं ना रिजर्वेशन, रिजर्वेशन को लेके बहुत सारे डिबेट्स होते हैं, जैसे कि आ, आप देखते हैं कि हमारे देश में रिजर्वेशन दिया जाता है आ, लिंग के आधार पे महिलाओं को रिजर्वेशन दिया जाता है, जाति के आधार पर रिजर्वेशन दिया जाता है, general S C S T O B C category बना के आप रिजर्वेशन दे रहे हैं। तो बहुत लोग इसका अपोज करते हैं कि भैया क्यों आप वुमेन्स को क्यों रिजर्वेशन दे रहे हो। तो एक्चुअली जब आप Ancient History पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि भैया इनका स्टेटस कितना खराब हो चुका है, पूरी तरह से डिपेंड हो चुकी है आप पे, है ना। आ, पहले पिता फिर भाई फिर पति, मतलब डिपेंडेंट हो चुके हैं अब हम आप पर, सोशली इकोनॉमिकली मेंटली भी, इवन मेंटली भी डिपेंडेंट है। तो ये सारी चीजें जब आप समझ पाएंगे ना तब आप इस चीज को सही ठहराएंगे कि भैया इनको जरूरत है आरक्षण की, ताकि ये वापस से अपने उसी स्टेटस में जाकर पहुंच पाए, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये सारी चीजें जो कुछ आपको ध्यान रखना है। और जब आप Ancient History इस पॉइंट ऑफ व्यू के साथ पढ़ेंगे और उनको आ, लागू करेंगे आगे, जब आप एज अ एडमिनिस्ट्रेटर काम करते हैं या as a normal human being भी आप उसको डेली टू डेली लाइफ में लोगों को बताएं, समझाएं, या सोसाइटी में उन चीज़ों पर रिएक्ट थोड़ा कम करें अननेसेसरी का, तो हमारा देश कैसा बन जाएगा, हमारा देश ऐसा बन जाएगा, है ना। हमारा देश विकसित होगा, हमारे देश में आ, क्या बोलते हैं, स्वास्थ्य पर अच्छा काम होगा, शिक्षा पे अच्छा काम होगा, स्पेस पे काम होगा, क्या बोलते हैं, साइंस पे काम होगा। हम इस तरफ जाएंगे और इस तरफ जाएंगे तभी तो हमारा विकास होगा ना, कि हम इसी में उलझे रहें ग्राउंड लेवल पर, जाति, जाति प्रथा, महिलाओं के साथ भेदभाव, इन चीज़ों से सांप्रदायिकता या इन चीज़ों पर अगर हम उलझे रहे, भाषा को लेकर लड़े, लिपि को लेकर लड़े, बोली को लेकर लड़े, वो गलत है। अभी इसका मतलब ये नहीं कि हम बिल्कुल चुप हो जाए, नहीं, होता क्या है, हेल्दी डिस्कशन होना चाहिए, चीज़ों को लेकर समझदारी के साथ में एक वार्तालाप होना चाहिए, वो हमेशा चले, लेकिन अननेसेसरी वाली जो चीज़ें उसको रोकेंगे तभी हमारा देश ऐसा बन पाएगा। आई होप आपको सेशन समझ में आ गया होगा। तो बस यही था, एक छोटा सा सेशन था, चैप्टर वन था, वन बाय वन आपके चैप्टर्स कवर कराए जाएंगे। हर एक चैप्टर इंपॉर्टेंट है। कई बच्चे ancient history स्टार्ट करते हैं, RS Sharma फर्स्ट चैप्टर उड़ाओ, सेकंड चैप्टर हिस्टोरियंस वाला, अभी कई बच्चे हिस्टोरियंस को भी उड़ा देते कि नहीं क्या जरूरत है हिस्टोरियंस पढ़ने की, बहुत जरूरत है हिस्टोरियंस पढ़ने की। जब आप हिस्टोरियंस के बारे में पढ़ोगे तब पता लगेगा अच्छा ये हिस्टोरियन इस सोच वाला था, इस वजह से इसने ये इतिहास लिख दिया, ये हिस्टोरियन इस सोच वाला था, इस वजह से इसने ये इतिहास लिख दिया। इवन कई बार आप न्यूज़पेपर पढ़ते होगे ना, उसमें एडिटोरियल देखना कौन लिख रहा है, इसका भी बहुत इंपैक्ट पड़ता है उसकी सोच। मतलब एक ही इंसिडेंट है वो दो लोग एक्सप्लेन करेंगे, इसकी सोच के हिसाब से ये कुछ कुछ उसमें एड ऑन कर देगा और माइनस कर देगा, ये भी ऐसे करेगा। तो हमें इतिहास पढ़ने के साथ साथ इतिहासकारों के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, ताकि हम जब इतिहास को पढ़ें तो हम ये देख लें कि अच्छा ये वाला हिस्टोरियन लिख रहा है ना इस मानसिकता वाले, तो इसके ये मानसिकता इस पे हावी होगी, तो हम उस मानसिकता को हटाते हुए पढ़ें। आप समझ पा रहे हैं? तो इसी तरह बस सेकंड चैप्टर भी आ जाएगा जो हम कल के सेशन में डिस्कस करेंगे, और आपको भी मेरे साथ के साथ बुक पढ़ लेनी है। कई बच्चे ये सोचेंगे कि मैम केवल क्लास का पढ़ ले हो जाएगा, देखो ये जो बुक में लिखा है वही पूरा यहाँ छपा हुआ है, लेकिन फिर भी जो मैं आपको बताऊंगी, जो मेरा समझाना था, बस यहाँ तक काम नहीं है, आपको खुद पढ़ना होगा। मतलब एक कहानी सुना दी और एक कहानी को आपने पढ़ लिया ना, फिर बिल्कुल आत्मसात हो जाता है, मतलब एक आपने कोर जान लिया उसका। तो यहाँ से आपने समझ लिया, आपको बेसिक्स क्लियर है। अब बस जाओ जाके फटाफट एक बार रीडिंग मार लो, बीस मिनट पच्चीस मिनट लगेगा, दो पेज का है, रीडिंग मार के उसको क्लोज करो, ठीक है। तो ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आपको हमारा सेशन इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो बस इसी तरह बस रेगुलर सेशन में जुड़ते जुड़े रहिए, सीरीज को मिस मत करिए। विद इन वन मंथ आपका ये सीरीज कंप्लीट हो जाएगा। RS Sharma basic book है, यहाँ से आपने कंप्लीट कर लिया ना, फिर हम क्वेश्चन uh, प्रैक्टिस करिए, आप मेंस के लिए, प्रीलिम्स के लिए टेस्ट लगाइए, इन सब चीज़ों पर काम करिए और जितना हो सके एक ही बुक को मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करिए, ठीक है। समझ में आ गया? चलो तो फिर आज के सेशन को यही रोकते हैं, मिलते हैं नए सेशन में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, रिवीजन करते रहिए। Thank you.